हाँ, India जो है वो जो कंपनियां हैं IT कंपनियां, उन कंपनियों से उनका रेवेन्यू का टू परसेंट लेता है। तो ये अमेरिका जो है बोला है कि this digital tax is against international law और ये यूएस कंपनियों के अगेंस्ट में डिस्क्रिमिनेट कर रहा है। तो उसका लॉजिक ये है कि रेवेन्यू पे क्यों लेते हैं, इनकम पे क्यों नहीं लेते हैं। तो रेवेन्यू रेवेन्यू का जितना पैसा आया होता है, not income, क्योंकि गवर्नमेंट कंपनियों खर्च भी होते हैं, तो रेवेन्यू तो जितना आया, लेकिन आ, इन, उसमें से जितना कंपनी का एक्सपेंडिचर उसको हटा देंगे तो इनकम बनेगा। तो नहीं, India जो रेवेन्यू पर लेता है और ये यूएस की कंपनियों पर लग रहा है, that is extra terrestrial. लेकिन India का कहना है कि हम केवल और केवल यूएस कंपनियों को थोड़े लेते हैं, हम तो सभी से लेते हैं। तो टू परसेंट है, इसको बोलता है India की इक्वलाइजेशन लेवी, और केवल यूएस कंपनियों पर नहीं लगता, ये all non resident e commerce operator पे लगता है, irrespective of their country of residence. और India का कहना है कि हम उतना ही पैसा लेते हैं जो पैसा वो India में जनरेट करती है, जो रेवेन्यू हम उस रेवेन्यू पे लेते हैं, हम बाकी कहाँ पे कितना पैसा जनरेट करते हैं उस पर नहीं लेते हैं। तो इसलिए इसका एक्स्ट्रा टेरिस्टेरियल ये नहीं है, ये हमारा देश में जो उनका रेवेन्यू आया उस पर हम लेते हैं। तो ये पॉइंट है हमारा यूएस और India का टसल। असांजे वगैरह आप लोग पढ़ लिए होंगे, हम उम्मीद कर रहे हैं। यूरेनियम एनरिचमेंट पढ़ लिए आप लोग, पाकिस्तान को आप लोग पढ़ ही लिए होंगे, जाकिर लखवी का। आते हम लोग ये में नेशनल में, नेशनल में भी सारा न्यूज़ नहीं cover करेंगे कल, फिर क्लास ममता लेगी, वो बहुत सारा cover करेगी। ये भी बता देते हैं कि चूँकि वीकली टेस्ट है तो सीट में पेजेज होंगे कम, तो पेज होंगे कम तो इस वीक में आप लोगों को ये नहीं मिलेगा, आप लोगों को गैप नहीं देंगे। कल फाइनल हो जाएगा जो भी पढ़ाना है बाकी, और आप लोग संडे को, कल सैटरडे है, सैटरडे है कल, हाँ, और आप लोग संडे को टेस्ट दे रहे हैं। तो वेट मत कीजिएगा कि खत्म हो जाएगा, सीट आएगा, पूरा पढ़ेंगे, ऐसा कोई वेट करने की जरूरत नहीं है।
चलिए एक यही cover करते हैं, स्टार्ट करते हैं यहाँ से। सीरियन चर्च में मुद्दा थोड़ा थोड़ा बोल दे रहे हैं, कोर्ट का मुद्दा है। हाँ पूजा,
सर मंडे को नहीं हो सकता है सर, थोड़ा टाइम लगता है पढ़ने में।
नहीं तो इस बार आधा हो गया है ना। इस बार जैसे अगर उस पर सीट था 56 पेजेस था तो सॉरी 106, तो इस बार 50 से 60 पेज ही होगा, तो बहुत ज़्यादा नहीं है। और नोटिस तो दे दी ना आज, आज कल दिन भर आप पढ़ लीजिए, परसों भी दिन भर मिलेगा आपको। तो अगर हम, हमको एक्चुअली एक और मुद्दा है ना, हम भी 2 या 3 दिन के लिए हम नहीं रहेंगे अवेलेबल, तो फिर, फिर पेंडिंग हो जाएगा। और क्लास खुल गया तो फिर, फिर जो पेंडिंग चीज़ को लेकर के और कैरी करना फिर मुश्किल होगा हम लोग के लिए। तो दे दीजिए इस बार टेस्ट, अभी पढ़ लीजिएगा। अच्छा आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये जो है आ, हमको नहीं लगता फिफ्टी सिक्सटी पेजेस पार करेगा इस बार। तो मुद्दा ये है ना कि ये मुद्दा पहले भी उठ गया है। ये मुद्दा ये है कि चर्च में जो ये प्रिस्ट होते हैं और नन्स होती है ना, ये लोगों का एक सेरेमनी होता है that is called confession. तो कन्फेशन में ये लोग जो होते हैं ये, ये कन्फेस करते हैं। चलिए क्वेश्चन पूछेंगे, आप लोग को पता है क्या बुद्ध बौद्ध धर्म में भी एक कन्फेशन नाम का कोई चीज होता था? किसी को याद है कि कन्फेशन नाम का चीज जो होता था वो बौद्ध धर्म में उस कन्फेशन को क्या बोलते थे? भारती बोलिए।
संगीति।
नहीं। कन, अच्छा कन्फेशन का मीनिंग भी बता देते हैं। कन्फेशन का मतलब होता है अपने गुनाहों को स्वीकार करना, that is confession. तो ये कन्फेशन जो होता था बौद्ध धर्म में होता था, मतलब बता, थोड़ा और भी बोलेंगे। अतुभा बोलिए।
निर्वाणा होता है क्या सर?
नहीं, अच्छा थोड़ा और बता रहे हैं, जब तब तक किसी को याद आएगा तो याद कीजिएगा, खाली विकीपीडिया मत देखिएगा। तो ये जो है जब जो भिक्षु थे, बौद्ध भिक्षु, ये बौद्ध भिक्षु और बाद में भिक्षुणियां भी, बौद्ध बुद्ध के समय में भिक्षुणियां नहीं थी, सॉरी लेट से आई थी, सॉरी लेट से आई थी, मतलब उनका ये में, खैर एनीवे, तो बौद्ध भिक्षु और भिक्षुणियां, चलिए क्वेश्चन ही पूछ लेते हैं। बुद्ध कहाँ पर इस बात का इजाजत दिए, पहले इस क्वेश्चन का, ठीक उसके बाद उस क्वेश्चन का जो पूछ रहे पहले, कहाँ पर इस बात का इजाजत दिए कि नन्स भी यानी फीमेल्स भी संघ को ज्वाइन कर सकती हैं, भिक्षुणियां भी संघ को ज्वाइन कर सकते हैं, इस बात का पहले आंसर चाहिए। किस जगह पे वो इजाजत दिए?
हाँ सुजाता बोलिए,
सर वैशाली।
किसके कहने पर?
आनंद।
और कोई?
उनकी माँ गौ नहीं और नहीं याद है।
ममता, ममता एक और नाम, लगता है नेटवर्क इशू है। अच्छा, या दूसरा नाम जो था, आ, हाँ ममता बोलिए, आपका प्रॉब्लम ज़्यादा है वहाँ पर, आ, हम आगे बढ़ रहे हैं। It was Prajapati Gautami जो आ, के कहने पर, आनंद और प्रजापति गौतमी के कहने पर, वो प्रजापति गौतमी उनकी मौसी सौतेली माँ, पर वो भिक्षुणियों को, को संघ में शामिल किए। प्रजापति गौतमी पहली लेडी थी जो इसमें शामिल हुई, संघ में शामिल हुई, पहली लेडी। और यही वैशाली में ही एक और भी पर्सन, एक लेडी को संघ में शामिल किया गया। वो कौन सी लेडी थी? देव
सर आम्रपाली।
आम्रपाली, ठीक है। तो ये वहाँ की वैश्या थी, नर्तकी भी वैश्या भी। तो ये चलिए ये तो बात हो गया, हम थोड़ा जोड़ दिए बहुत कुछ एक्चुअली, इसलिए जोड़े ना कि जो पुराने रिलीजन है उन रिलीजन्स में काफ़ी सिमिलरिटी है। सिमिलरिटी है बौद्ध धर्म में जो भिक्षु और भिक्षुणियां थे ये आ, अच्छा चलिए कुछ क्वेश्चन बौद्ध धर्म से उठ गया तो पूछ लेते हैं, ये कितने दिन रुकते थे कहीं पर मैक्सिमम? बुद्ध बोल के रखे थे इससे ज्यादा मत रुकना। भारती बोलिए।
सर दो तीन दिन से ज्यादा नहीं रुकते थे, सिर्फ बारिश के मौसम में तीन महीने रुकते थे।
ठीक है, तो ये तीन दिन जो है ये इनका मैक्सिमम टाइम था कहीं रुकने का। बरसात के मौसम का तीन महीना जो था वहां पर इन लोग, इनको परमिशन था कि रुकेंगे, और ये रुकेंगे तो बुद्ध, बौद्ध, आ, आ, Buddha was a great organiser, बहुत बड़े ऑर्गेनाइजर थे। तो उनको पता था कि इस दौरान में जहां रुक के यहाँ पे कुछ ना कुछ करेंगे गड़बड़, तो करेंगे गड़बड़। तो उसमें क्या होता था कि हर पंद्रह दिन में वर्षावास के दौरान, सुजाता कुछ बोल रही है,
हाँ सर, वो वाला क्वेश्चन का आंसर जो वो लोग कन्फेस करते थे।
किसका बोलिए, बोलिए।
वो पोस्ट है क्या?
हाँ उपोष्ठ सही है। तो ये जो है जब ये लोग बोल रहे थे हम कि जब ये लोग तीन महीना रहते थे तो ये महीना में दो दिन ये एक, एक सेरेमनी होता था, उसको बोलते थे कन्फेशन। तो एक कन्फेशन जो होता था इसमें अपने सीनियर्स जो होते थे, ऑर्डर बना हुआ था ना उसमें, तो जो सीनियर्स थे उनके सामने बैठ करके कन्फेशन करना पड़ता था कि हम इस तरह में क्या क्या गलतियां की। अगर वो गलतियां काफी सीरियस किस्म की हुई तो उसको संघ से निकाला भी जा सकता था और नहीं तो उसको माफ भी किया जा सकता था। तो ये कन्फेशन का जो है बौद्ध धर्म में पहले से ही है, Christianity से पहले है, बट Christianity में भी है कन्फेशन। तो ये कन्फेशन जो है एक पॉलिटिकल वे से बात करें, एक राइटर द हिंदू में लिखा था कि ये जो सिस्टम है किसी भी रिलीजन में, it gives extraordinary power in the hands of government. Government का मतलब है those who are in authority. आप सीनियर हैं तो आप जूनियर का हर बात जान रहे हैं, ये that is that is a problem. सरकारें सरकारें चाहती है कि हमारा सारा का सारा डेटा उसके पास पहुंच जाए। सरकारें चाहती है हम क्या खरीदते हैं, अरे डिजिटल कीजिए, डिजिटल, तो हम डिजिटल जहां किए वहां पे हम क्या खरीदते हैं पता चल गया। अगर कैश करेंगे तो, तो ये गोल्ड दुकान वालों को बता के रखा गया है, जहां फिफ्टी थाउजेंड क्रॉस करेगा पैन नंबर ले लेना, दो लाख से ज्यादा खर्च नहीं कर सकते कैश में। मतलब सरकारें चाहती है कि एक एक, हम तो पैसा का बता दिए, बट सब कुछ आपका इनकम कितना है, आप क्या सामान खरीदते हैं, आपका फोन नंबर क्या है, आप किसके किसके कांटेक्ट में हैं, सब कुछ सरकारें चाहती हैं कि उनके हाथ में रहे। आपको पता है फेशियल रिकॉग्निशन टेक्नोलॉजी, आप कहाँ जाते हैं, कहाँ जाते हैं, सरकारें चाहती हैं कि वो पता रहे। तो सरकारों के हाथ में एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर पीपल के ऊपर में आ जाता है। और लोग, लोग जब चाहते हैं सरकारों से कि सरकार आप क्या कर रहे हैं, डेटा दीजिए, तो सरकारें बोलती है आपका काम का नहीं है, आरटीआई को कमजोर कर देती है ताकि इंफॉर्मेशन ना देना पड़े। सरकारों से इंफॉर्मेशन का फ्लो नीचे की तरफ में अच्छा नहीं होता है। जनरली जितनी स्ट्रांग सरकार होगी उतना ही बुरा हाल होगा, वो नहीं चाहेगी कि डेटा नीचे उतरे, जबकि सरकारें चाहती है कि नीचे से डेटा जो है ऊपर चला जाए। तो ये जो है ये बड़ा आ, मतलब इनइक्वल फ्लो ऑफ डेटा है। ये तो इससे क्या होता है, सरकारों के हाथ में जबरदस्त पावर आ जाता है लोगों के, लोगों को कंट्रोल करने के लिए, और लोगों के हाथ में पावर नहीं होता कि सरकार के साथ कुछ कर सके। खैर, रिलीजन में भी यही है। रिलीजन में, इस Christianity में जो प्रीस्ट होते हैं या नन्स होते हैं जो घुसते हैं, उन लोगों को एक सेरेमनी होता है, दैट इज कन्फेशन। यहाँ पर उनको अपने किए कर्मों को, बल्कि बोलेंगे कुकर्मों को बताना पड़ता है। और इससे क्या होता है, जो सीनियर होता है उसके हाथ में एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर चलाता है। तो और उस एक्स्ट्राऑर्डिनरी पावर का अब सब धर्म वाले जो होते हैं ना, वो धर्म वाले धार्मिक व्यू से नहीं घुसे होते हैं कि कोई धार्मिक व्यू है। चलिए एक, एक, एक एक्सपीरियंस देते हैं। एक टाइम में आ, मेरा interest not typical religion but religious बातों में एक टाइम में मेरा इंटरेस्ट था कि क्या है ये। तो उस वो टाइम था जब हम गीता पढ़ा करते थे समझने के लिए, लेकिन कभी डॉगमेटिक नहीं, फैनेटिक रूप में नहीं, लेकिन एक जस्ट जानने के लिए। तो उस समय हमको पता चला कि लोग जो है वो आ, लोग ईश्वर को प्राप्त करने के लिए, सत्य को प्राप्त करने के लिए कई बार संन्यास ले लेते हैं, और जब संन्यास ले लेते हैं तो किसी का जन्म, किसी का मरना से कोई फर्क नहीं पड़ता। वो बिल्कुल मतलब किसी से मोह माया नहीं रखते हैं, बुद्ध वाला कहीं भी चलते रहते हैं, वो रुकते नहीं हैं, क्योंकि रुकेंगे तो अटैचमेंट हो जाएगा। तो संन्यास के बारे में ख्याल था मेरा। तो घर के पास से संन्यासी लोग आए थे, चार पांच गुजर रहे थे, पूछे कि आप आप लोग क्यों संन्यास लिए, आप बल्कि एक से जिससे बात, क्यों संन्यास लिए? तो मेरे दिमाग में तो वो था कि ये तो सत्य का खोज में होगा, मोह माया से दूर भाग गया है, और, और कोई इसको कोई जिसको बोलते हैं ना राग द्वेष ईर्ष्या क्रोध कुछ नहीं हो। तो बोले क्यों लिए? तो बोला अरे क्या करे, बड़ा गरीबी था, कुछ काम धाम मिला नहीं, खाना भी तो है, तो इसीलिए गिरुआ पहन लिए ताकि भीख उख मिल जाए और खाते रहे, भीख उख ठीक से मिल जाए। तो सब लोग रिलीजन में उस कारण से नहीं है जिस कारण से ऐसा समझा जाता है। तो इसमें क्या होता है, कुछ लोग जो होते हैं, जो लोग कन्फेस किए हैं उनको एक्सप्लॉइट कर लेते हैं। तो एक्सप्लॉइट कर लेते हैं नेचुरली सबसे बड़ा एक्सप्लॉइटेशन होगा that will be of women. और आप याद कर लीजिए राम रहीम को, तो राम रहीम का भी कुछ कहानी इसी टाइप का है। वो इल्जाम लगा करके कि तुम ऐसा की है वैसा की है, और फिर वो सेक्सुअली एक्सप्लॉइट करता था। तो यहाँ पे खैर मुद्दा क्या है, मुद्दा है सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन गया हुआ है, पिटीशन गया हुआ है कि ये जो कन्फेशन सेरेमनी है, ये sacred confession, इसको रोका जाए। ठीक, अब petition filed by a group of women. काफी कुछ बोल दिया आप लोगों को हम, तो आप लोग बात समझ गए होंगे। लेकिन अब इसमें आएगा मुद्दा कि ये राइट टू प्राइवेसी ये वो सब, बट बट बात यह है कि यहाँ पे गवर्नमेंट इन्वॉल्व नहीं है, ध्यान रखना पड़ेगा कि गवर्नमेंट ने थोड़े बोलते कन्फेशन करने हैं, दिस इज रिलीजन. तो फिर एक बात उठेगा, is it essential feature of religion? उठेगा क्वेश्चन कि क्या Christianity में ये जरूरी है? जरूरी है तो फिर सुप्रीम कोर्ट बोलेगी ना ये तो जरूरी है, हम तो कुछ नहीं करेंगे, वो जिसका मन है करे। तो आ, तो लोग बात उठा रहे हैं, बट सबरीमाला में तो आप फैसला दिए थे वुमेन के फेवर में, तो चलिए बाकी तो आप लोग समझ ही पाएंगे कि क्या है मुद्दे। आगे बढ़ते हैं हम लोग। इस तरह के जो केसेज है ना, थोड़ा सा बोल दे रहे और कि रिलीजन में तो है ही है, आपको पता है कि ये सब कन्फेशन किसी पर्सन के सामने में अपनी, अपने साथ कुछ गुजरा हुआ बात जिसको एक्सप्लॉइट किया जाए, उसको बोलने से लोगों को थोड़ा सा तो एक बार सोच लेना चाहिए। दूसरी बात है ना, साइक, साइक, साइकोलॉजी में भी इस तरह के प्रॉब्लम्स कई बार आते हैं। साइकेट्री के डॉक्टर्स जो होते हैं कई बार इस चीज़ को मिसयूज करते हैं, मतलब क्योंकि पेशेंट का सारा का सारा हिस्ट्री कई बार उनको पता होता है, तो ये प्रॉब्लम्स हैं कई जगह और भी है। चलिए हम लोग आगे बात करते हैं। अगला बात जो करते हैं वो आ, काफी इंपॉर्टेंट। आप लोग पॉलिटी पढ़े, आ, कुछ लोग तो पूरा पॉलिटी कंप्लीट भी कर गए। तो हम लोग क्या पढ़ते हैं कि India में क्या होता है कि बहुत सारे टर्म हम लोग देखते हैं। एक होता है रूल ऑफ लॉ, ध्यान से सुनते रहिएगा, रूल ऑफ लॉ। हम जानते हैं कि India में कानून का शासन है, सब कुछ कानून से चलता है। दूसरा बात हम जानते हैं separation of power. Separation of power, कोई भी ओमनीपोटेंट नहीं है India में, कोई भी, न प्रधानमंत्री है, न पार्लियामेंट है और न ही जुडिशरी है। सबके अपने अपने राइट्स हैं और सबके अपने अपने लिमिटेशंस हैं। आप अगर कुछ भी करते हैं, अगर आप पार्ट ऑफ गवर्नमेंट है, आप अगर कुछ भी करते हैं, आप राजा नहीं है, राजा तो है नहीं हमारे पास, नहीं तो राजा जो है कुछ भी कर सकता था, वो कानून बना सकता था, कानून लागू करवा सकता था। और राजा, आपको पता है पुरानी कहानियों में पढ़े हैं कि राजा न्याय भी करता था, अकेला आदमी सब काम करता था, न्याय भी देख लेता था, फाइनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी था वो। तो ये जो है ये तो रहा नहीं, अब हम सबको बांध दिए हैं कि आपका ये लिमिटेशंस है, आप ये काम करेंगे, आपके ये लिमिटेशंस है। तीनों विंग, तीनों विंग के बारे में बात कर लेते हैं। वन इज लेजिस्लेचर, ध्यान से सुनिएगा, executive and another is judiciary. तीनों को हम बनाए, कौन बनाया? कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। तीनों को बनाया, तीनों को पावर्स दिए और तीनों को लिमिटेशंस दिए, आपके ये काम है। तो कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाते पढ़ाते आप लोग को याद होगा कि हमें बात बोलते हैं कि किस तरह से किसी लॉ को, अच्छा चलिए आप लोग से पूछ क्यों ना ले हम, आप लोग बता सकते हैं क्या कि कोई लॉ बना दी पार्लियामेंट तो उस लॉ को आप किस बेसिस पे चैलेंज करेंगे सुप्रीम कोर्ट में? सुप्रीम कोर्ट में क्या बोल करके चैलेंज करेंगे? लॉ तो बनाना काम है ना पार्लियामेंट का, तो हम कैसे चैलेंज करें? सना बोलिए।
Sir, it's violates the basic structure.
हम्म, अच्छा सोचते हैं थोड़ा। आ, पूजा
अगर फंडामेंटल राइट्स का हनन हो रहा है तो।
फिर सोचते हैं थोड़ा। आ, आकांक्षा,
सर अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोलेंगे।
अनिमेश, सबसे पूछ ही लेते हैं।
हम भी वही बोल रहे थे सर, अनकॉन्स्टिट्यूशनल।
सुजाता,
कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग है या नहीं, मतलब उसको।
ठीक है, आ, हम एक्सेप्ट कर रहे हैं लास्ट थ्री आंसर्स। शुरू वाले थोड़े गलत हो गए, एक जो हम बता रहे गलत कहाँ पे है, सना बोली कि बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट में है, तो कोई बता सकता है कि बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट में ये आंसर भी हो सकता था, लेकिन वो कब हो सकता था कि ये बेसिक स्ट्रक्चर के अगेंस्ट में है, ये कब उठाते हैं सुप्रीम कोर्ट के पास? ये यहाँ पे आंसर गलत है जो बोली है, लेकिन वो कब उठाते हैं? अमर, अमर आवाज नहीं आ रहा है, आपका भी नेटवर्क का प्रॉब्लम है। आकांक्षा
सर जब अमेंडमेंट करते हैं और
रुक क्यों गई?
सर जब अमेंडमेंट करते हैं और बेसिक स्ट्रक्चर जो रहता है वही चेंज कर देते हैं अमेंडमेंट से, तो तब वैसा बोलते
किस चीज का अमेंडमेंट है?
कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट।
अच्छा अनिमेश क्या बोल रहे हैं, सबका सुनेंगे।
सर बेसिक स्ट्रक्चर डिफाइंड नहीं है।
सुजाता बोलिए।
सर बेसिक स्ट्रक्चर को अगर अ, ये कर, सॉरी, अमेंडमेंट को लेके बेसिक स्ट्रक्चर का कंसेप्ट लाते हैं।
ठीक है, आकांक्षा और सुजाता सही है। बेसिक स्ट्रक्चर ध्यान रखिएगा, बहुत फाइन पॉइंट्स है, बहुत फाइन पॉइंट्स है, ध्यान रखिएगा कि बेसिक स्ट्रक्चर का क्वेश्चन तब उठेगा जबकि the question is about constitutional amendment act, constitutional amendment not law. जब सम आरती बोलिए, क्या बोल रही है?
और सर जो अनिमेश बोला कि बेसिक स्ट्रक्चर डिफाइन नहीं है सर, ये क्यों नहीं हो सकता सर? क्योंकि जो ऐसी टॉपिक जो कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइन नहीं है और अगर उस उस वेग टॉपिक पे कोई लॉ बन जाता है तो उसको हम क्यों नहीं चैलेंज कर सकते?
अच्छा, पूरा बात सुन के फिर से बात करेंगे आपसे, पहले ये वाला सुन लीजिए, फिर आपको बात हम समझेंगे, थोड़ा हम समझ भी नहीं पाए, पहले ये वाला हम पहले बोल देते हैं। देखिए, कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट अगर इन्वॉल्व्ड है, ठीक, तो हम चैलेंज करेंगे कि it is against basic structure of constitution, अगर अमेंडमेंट है तो। क्योंकि क्यों? अच्छा, और अगर the question is of law, तब हम बोलेंगे इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल। ये दोनों अलग-अलग है। जब हम अनकॉन्स्टिट्यूशनल बोलते हैं तो केवल फंडामेंटल राइट का मसला नहीं होता है, हम कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी जगह को दिखा सकते हैं कि यहां पे लिखा हुआ है ये बात और लॉ बोलता है वो बात। केवल फंडामेंटल राइट का मुद्दा नहीं है, कहीं भी कहीं भी कहीं भी। जैसे मान लीजिए कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है पुलिस के ऊपर में कुछ कानून बना दे, तो हम बोलेंगे अरे एक पुलिस के बारे में कैसे कानून बनाया, it is a state subject, तो फंडामेंटल राइट तो नहीं है, लेकिन ऑन कॉन्स्टिट्यूशन। जहां पर लॉ का मुद्दा होगा वहां पे हम बोलेंगे कि ये अनकॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में है। जब ये कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट होगा तो हम अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं बोलते हैं। अब हमको पूछ, पूछे रहे हैं कि जब कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट होता है तो हम ये नहीं बोलते कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, हम बोलते हैं it is against basic structure of constitution. ऐसा क्यों? अनकॉन्स्टिट्यूशनल क्यों नहीं बोलते? बोलते हैं it is against basic structure of constitution. Amar, आपका आवाज नहीं आ रहा है।
एक ही हाथ उठा है, आरती बोलिए।
सर, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट से अगर कोई चेंजेस होता है तो वो उसका स्ट्रक्चर अगर चेंज हो रहा है तो इसलिए बोलते हैं अगेंस्ट बेसिक स्ट्रक्चर। और कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को तो कंसिडर नहीं किया जाता है कि वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है।
नहीं, वो मुद्दा नहीं है, वो मुद्दा तो आप उसमें मत जाइए अभी, अभी केवल रहिए कि क्वेश्चन अमेंडमेंट है, हुआ है, थ्रू अमेंडमेंट हुआ है ना, तो अमेंडमेंट है, बट उसको हम नहीं बोलते कि इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल। हम बोलते हैं इट इज, हम चैलेंज करते समय हम ये नहीं बोलते कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट अनकॉन्स्टिट्यूशनल, ऐसा लैंग्वेज नहीं बोलते कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल। हम बोलते हैं it is against basic structure of, of constitution. Puja बोलिए।
सर क्योंकि अमेंडमेंट करना तो मतलब कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है मतलब पार्लियामेंट का, बस वो मतलब बेसिक स्ट्रक्चर को चेंज नहीं करेगी इसीलिए बोलते हैं।
हम्म, मीरा क्या बोल रही है?
सर यही बोल रहे थे कि कॉन्स्टिट्यूशन में है ना 368 में।
हम्म, हम्म। अमर, हम क्या बात करें, आपका आवाज ही नहीं आ रहा है, आवाज नहीं आ रहा अमर। आ, सुजाता क्या बोल रही है?
सर उसको बेसिक स्ट्रक्चर को लेकर इसलिए मतलब बोलते हैं कि कहीं ये कॉन्स्टिट्यूशन का मेन जो पिलर्स है मतलब उसको ही डैमेज।
नहीं, वो नहीं है, वो हम क्वेश्चन, क्वेश्चन नहीं पूछे थे वाला। आरती कुछ और ही बोलना चाह रही है।
सर इसलिए बोलते हैं क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन अनकॉन्स्टिट्यूशनल तब बोलेंगे जब वो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है। ये चेंजेस जो होते हैं वो उसका जो एक
नहीं आरती, आप, आप रास्ता भटक रही हैं, रुक जाइए, अब हम एक करते हैं, समझिए बात। देखिए, जब हम कोई कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट होता है तो हम उसको कॉन्स्टिट्यूशन में ही लिख देते हैं ना, this is our constitution, constitution. अगर हम यहाँ पे एक, हम एक पॉइंट डालते हैं, यहाँ पे इस तरह से एक लाइन लिख दी है, अब इसको चैलेंज करना है, इस लाइन को ही चैलेंज करना है, ये कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है। हम कोर्ट गए, कोर्ट को क्या बोलेंगे, अगर बोलेंगे इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल तो कैसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल, तो कॉन्स्टिट्यूशन में ही है, तो अनकॉन्स्टिट्यूशनल कैसे है, कॉन्स्टिट्यूशन ही तो है वो, इट इज पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। जब तो घुस, घुसा दिया पार्लियामेंट वहां पे, तब हम बोलते नहीं नहीं ये, ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, ऐसे नहीं बोलते, हम बोलते हैं it violates basic structure of constitution, ऐसे बोलते हैं, it basic structure of constitution. क्योंकि अब एक, एक पॉइंट होती है, दूसरा पॉइंट समझिए। दूसरा पॉइंट क्या है, सरकार क्या लेके आई, सरकार कॉन्स्टिट्यूशन नहीं लेकर के सरकार एक लॉ बाहर से बनाई लॉ। अब ये लॉ बना तो हम क्या बोलेंगे, दिस लॉ वायोलेट्स, तो वायोलेट्स क्या बोलेंगे, अरे कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में, इस पूरे बुक में कहीं भी दिखा करके बोलेंगे इट इज अगेंस्ट कॉन्स्टिट्यूशन। लॉ बना है तो कॉन्स्टिट्यूशन को वायोलेट कर सकता तो चैलेंज होगा।
ठीक, मुद्दा बेसिक स्ट्रक्चर का नहीं है यहाँ पर, बात है कि ये कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट में जा रहा है, और जब वो कॉन्स्टिट्यूशन में ही है तो बोलेंगे कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब डाल दिया गया है तो बोलेंगे against the basic structure of constitution. तो ये जो है दोनों फर्क है। यहाँ पर, अ, जब किसी लॉ को चैलेंज करते हैं तो हम बोलते हैं इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल। दूसरा बात ये है ना, जो मुद्दा उठा था कि बेसिक स्ट्रक्चर डिफाइंड नहीं है, कॉन्स्टिट्यूशन में भले ना लिखा हो, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर कुछ जो है इट इज वेल डिफाइंड। जैसे India is a federation, it is well defined कि हाँ फेडरल स्ट्रक्चर है। India is a secular country, हाँ ये है। सेपरेशन ऑफ पावर, हाँ है। तो ये जरूर है कि वो कितना है वो पूरा डिफाइन नहीं है, बट, अ, जैसे, अ, सेपरेशन ऑफ पावर का आ गया था, अ, एनजेएसी में, तो वो मुद्दा हम उठा सकते हैं। हम उठा सकते हैं कि कोर्ट को बोल सकते हैं कि आप तो बोले थे पहले कि सेपरेशन ऑफ पावर है, तो, अ, ये वाला बेसिक स्ट्रक्चर को वैलिड कर रहा है। अगर हम, अगर हम नहीं दिखा सके पुराना बेसिक स्ट्रक्चर, तब बोलना पड़ता है अरे आप बताए नहीं है, बट ये भी एक बेसिक स्ट्रक्चर है। और तब जाकर के वो कोर्ट जैसे, जैसे बता रहे हैं कि फेडरलिज्म था, फेडरलिज्म था बेसिक स्ट्रक्चर, सेकुलरिज्म था, लेकिन ये कि, अ, separation of power of exec-, uh, judiciary and, and executive, ये जो था ये क्लियर कट डिफाइंड नहीं था कि इट इज बेसिक स्ट्रक्चर। तो एनजेएसी केस में बोला गया, कोर्ट को समझाया गया कि अरे ये बेसिक स्ट्रक्चर है, तो बोली हाँ हाँ ये तो बेसिक स्ट्रक्चर है, और एनजेएसी को खारिज की थी। ठीक है, तो मुद्दा ये है, आ, कि किसी लॉ को जब हम कोर्ट में चैलेंज करते हैं तो हम बोलते हैं इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल। समझ लीजिएगा, इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, कॉन्स्टिट्यूशन के किसी भी प्रोविजन के खिलाफ में है। और जब कभी हम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को चैलेंज करते हैं तो बोलते हैं it is against basic structure of Indian constitution. ठीक, तो, अ, बात ये उठ रहा था कि लॉ को अनकॉन्स्टिट्यूशनल क्यों बोलते हैं, क्योंकि वो, वो बेसिक स्ट्रक्चर का, का बात क्यों नहीं करते हैं, क्योंकि वो कॉन्ट्राडिक्ट कॉन्स्टिट्यूशन से ही करता है। आरती कुछ बोल रही है और फिर अभी भी कुछ बोल रही है।
नहीं सर, कुछ नहीं बोल रही।
नहीं, मतलब वो बात पॉइंट क्या इतना देर में आ गया, आपका एड्रेस हो गया पॉइंट?
हाँ सर, हाँ सर, वो क्लियर हो गया अभी।
हाँ, तो ये जो है कि अब जो है एक बहुत बड़ा मुद्दा जो हम बोले कि बहुत ही बड़ा मुद्दा है, वो मुद्दा ये है, मतलब बहुत मुद्दा बड़ा भी है और बहुत बेकार मुद्दा है। बेकार मुद्दा ये है कि हम इतना कुछ आप लोग को पढ़ा दिए, अभी तक पढ़ाते रहे सक्सेसफुली, लेकिन अब क्लास में क्या पढ़ाएँगे? अब ये ये भी एक प्रॉब्लम है, क्या पढ़ाएँगे? सुप्रीम कोर्ट उस हद तक मतलब एक फैसला दे दी है जिसको कि पचाना बड़ा मुश्किल हो रहा है कि ये क्या हो रहा है। देखिए, farm law को, farm law को फार्मर्स चैलेंज ही नहीं किए, ठीक है, चैलेंज ही नहीं किए। ये जो है it is not judicial matter, समझिएगा बात। यहाँ पे सरकार क्या बोल रही है, यहाँ पे बना रहे फिर एक लॉ बना रही है सरकार, सरकार इस लॉ में कुछ कुछ लिखी हुई है, और यहाँ पे हमारा जो है ये किसान है, ये जो हमारा किसान है, ये किसान नहीं बोलता है कि it is unconstitutional, challenge ही नहीं करता है। जिसको चैलेंज करना है करे, कर रहे हैं कुछ लोग चैलेंज, स्टेट कर रहे हैं चैलेंज, लेकिन किसान नहीं कहते चैलेंज, किसान बोले ही नहीं कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। किसान को कोई मतलब ही नहीं है कि लॉ कॉन्स्टिट्यूशनल है कि अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, हमारे खिलाफ में है। ये यहाँ पे एक आदमी है, ये जो आदमी है इससे इन लोगों का प्रॉब्लम है अभी फिलहाल कि आओ बात करो, ठीक, और इस कानून को खत्म करो। यहाँ पे मुद्दा है वो, यहाँ पे एक आदमी, एक और भी एक पर्सन बैठा हुआ है जो बोलता है सो कॉल्ड जज। तो ये जो है, ये जो आदमी है कि इसके पास किसान गए ही नहीं, इसका कॉन्स्टिट्यूशनलिटी को चैलेंज नहीं किया, और पार्लियामेंट का जो है पूरा पावर है, पूरा पावर है कि वो कोई भी लॉ बना सके अपने ज्यूरिसडिक्शन में, वो बनाई है लॉ, तो उस लॉ को कोई कोर्ट कैसे बोल सकती है कि हम स्टे करते हैं? एक क्वेश्चन उठता है, कैसे बोल सकती है स्टे करते हैं? आप लोग बताइए कि किस बेसिस पे स्टे कर सकती थी, किस बेसिस पे स्टे कर सकती थी कोर्ट? farm law को स्टे की है, की है, हम बता रहे की है, और साथ ही साथ एक कमेटी भी बनाई है जो फार्मर से बात करेगा, चार लोगों का कमेटी है जो फार्मर से बात करेंगे। मेरा क्वेश्चन ये है कि ये कोर्ट जो farm law को ये, ये स्टे की है कुछ दिनों के लिए, उसका स्टे नहीं बोल सकते, उसको बोली है उसका, आ, उसका इन्फोर्समेंट को, मतलब कि वो काम करेगा, उसको स्टे की है कि वो अभी इफेक्टिव नहीं होगा, इस बात का स्टे की है। कोर्ट को ये पावर कब मिल सकता था? मेरा क्वेश्चन ये है।
अनिमेश बोलिए।
जब कोई चैलेंज करता तब मिलता।
जब कोई चैलेंज करता, किस बेसिस पे चैलेंज करता है बताइए?
सर कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं?
कॉन्स्टिट्यूशनल है या नहीं? तो बात यह है कि अगर ये कानून कॉन्स्टिट्यूशनल नहीं है, और समझिएगा मेरा बात को, प्राइमा फेसी, प्राइमा फेसी जाते जाते समझा देता कि जज साहब आप देखिए इसमें प्रॉब्लम है, आप समझिए बात को, इसमें प्रॉब्लम है, ये, ये देखिए ना यहाँ पे, यहाँ पे बहुत कम प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन है, और जज को लगता है अरे प्राइमा फेसी तो बात ठीक ही बोल रहा है, प्राइमा फेसी बाद में पूरा सुनवाई बाद में करेंगे, प्राइमा फेसी तो ठीक ही बोल रहा है। तो चलिए हम जब तक इस बात का जांच न कर लें, देखिए प्रिजम्पशन हमेशा रहता है ना कि इट इज कॉन्स्टिट्यूशनल, ये भी सम, सम, समझ लीजिए कि जब भी लेजिस्लेचर कोई कानून बनाती है तो ये, ये कोर्ट प्रिज्यूम करते हैं कि इट इज कॉन्स्टिट्यूशनल। तो अगर उसको प्राइमा फेसी बोला जा सके इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, तो कोर्ट क्या करते हैं, वो कोर्ट बोलते हैं कि प्राइमा फेसी लगता है कुछ में गड़बड़ है, हम जब तक इसको चेक ना कर ले आई स्टे दिस लॉ, ये हो सकता है। लेकिन यहां पर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल कोई फार्मर्स लोग केस ना किए और न ही कॉन्स्टिट्यूशनल बेसिस पे इसका सुनवाई हुआ, और कोर्ट क्या बोलती है कि हम इसको स्टे करते हैं। ये बहुत खतरनाक है। हम फार्मर्स का मुद्दा पे नहीं जा रहे हैं कि फार्मर सही है, आप मेरा बात समझिएगा, हम इस पर नहीं जा रहे हैं कि फार्मर सही है कि सरकार सही है। इस बात का फैसला करने का राइट कोर्ट को नहीं है कि वो इस बात का फैसला करे कि कौन सही है या, हाँ निमेश बोल लीजिए फिर बोलेंगे हम, कुछ आप बोल रहे हैं शायद।
सर कोर्ट सुओ मोटो ली है।
नहीं नहीं, आ, हम बात कर रहे हैं, वो भी बता रहे हैं। ये देखिए ये मुद्दा ऐसा है, पहले वो अपना बात हम कंप्लीट कर ले कि ये जो मुद्दा है, ये मुद्दा आ, अगर ये हम बहुत बैड प्रेसिडेंट है, अगर पार्लियामेंट एक लॉ बनाती है तो कोर्ट हजारों लोग या लाखों लोग दिल्ली को घेर ले और कोर्ट उसको स्टे करते हैं। क्या गजब का फैसला है। मतलब जजेज का काम होता है टू सी द लीगैलिटी, लीगैलिटी देखिए आप, केवल लीगैलिटी, लेकिन जजेज जो हैं वो पॉलिटिकल मुद्दा देख रहे हैं। अरे भीड़ हो गया है, आंदोलन हो रहा है, लोग मारे जा रहे हैं, ये कोर्ट का काम नहीं है। कोर्ट का काम अगर स्टे करना था तो कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल ढूंढना था इसमें। बात यह था, अब बात है कि कोर्ट के पास पहुंचा कैसे, कोर्ट के पास मुद्दा पहुंचा कि कुछ लोग कोर्ट के पास चलेगा। हमारी सरकार भी बहुत श्रूड है, बहुत श्रूड एंड कनिंग। ये क्या की है, ये, ये देखिए, it is executive, it is job of the executive to, uh, allow और टू डिसअलाउ एनी, uh, एजिटेशन।
अगर किसानों को हटाना है तो हटा दीजिए, एग्जीक्यूटिव का बात कर हटा दीजिए। लेकिन ये लोग कोर्ट के पास कोई गया, कोई थर्ड पर्सन, सरकार भी नहीं गई, कोई गया कि ये किसानों को खाली करवाया जाए, किसानों को उस जगह से खाली करवाया जाए। अगर कोर्ट आदेश दे देती कि किसानों को खाली करवाया जाए तो सरकार क्या करती, पीट पाट के भगा देती और बोलती कि हम तो कोर्ट का आदेश का पालन कर रहे थे। तो अपने ऊपर में ब्लेम ना हो, इसलिए आजकल घूम के जा रहे हैं। ये बात बाद में कोर्ट हमारी समझ गई, बाद में हमारी कोर्ट समझ गई। बाद में क्या की, बाद में अभी बोला गया कि 26 जनवरी का जो परेड है, कोर्ट के थ्रू सरकार जा रही है कि 26 जनवरी का परेड रुकवा दीजिए। अरे 26 जनवरी का परेड सरकार, ये कोर्ट क्यों रुकवाएगी? आप सरकार हैं, आपको लॉ एंड ऑर्डर का आपका, आपका ड्यूटी है, आप, आपको डील करना है तो कीजिए। तो ये जो है ना बड़ा खतरनाक खेल है कि कोर्ट को मोहरा बना करके और किसान आंदोलन से डील कर रहे हैं। हाँ, तो बात ये कर रहे थे कि लोग पहुंचे कि वहां पर खाली करवाया जाए। उसी केस में जो है ये सुप्रीम कोर्ट क्या की, बोली कि हम बहुत दुखी हैं इस आंदोलन से, इस आंदोलन से बहुत दुखी हैं और हम इसको अभी इसका इनएक्टमेंट उसको मतलब इफेक्टिव नहीं होगा उसका, मतलब अभी उनको टर्म नहीं आ रहा है, बट ये जो होगा फिलहाल लॉ को बोले, लॉ को स्टे नहीं कर रहे हैं हम, उसका इन उसका इफेक्ट में आने को स्टे कर रहे हैं। लैंग्वेजेस ऐसे ही है, कर रहे हैं और इसमें कमेटी बनाएंगे। बात यह है कि कमेटी क्यों बनाइएगा? हम, हम कुछ क्वेश्चन आप लोग को सोचना सिखा रहे हैं। आप कमेटी क्यों बनाइएगा, किस बात का कमेटी बनाइएगा, उसका अथॉरिटी क्या होगा, क्या वो कमेटी जो होगी उस कमेटी के बाद किसान मानेंगे, क्या उस कमेटी के बाद सरकार मानेगी, और आप कमेटी बनाइएगा और आप जो अगर, अ, अगर अ, रास्ता निकाल दीजिएगा तो क्या आपका ये काम है? क्या आप आर्बिट्रेशन करने के लिए वहां बैठे हुए हैं? आप तो केवल और केवल उसका लीगैलिटी को देख सकते हैं, केवल और लीगैलिटी को देख सकते हैं, दूसरा कोई मुद्दा आप देख ही नहीं सकते। तो हवा में एक कमेटी बन गई है, वो कमेटी का क्या पावर है उस कमेटी का देखिए। अच्छा आप बताइए, जो कोर्ट काम कर रही है, एक्चुअली कमेटी बना रही है, बात करने का एक्चुअली काम किसका है? कमेटी बना बनेगा, हाथ उठाइएगा। हाँ आतुफा बोलिए।
पार्लियामेंट का।
अच्छा, एक, एक, आ, हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, वैसे आकांक्षा कुछ और बोल रही है?
नो सर, सेम बोल रहे थे।
अच्छा ठीक है, ये काम दो लोगों का हो सकता था, या तो पार्लियामेंट का डिबेट्स, समझबूझ, ये सारा का सारा काम या तो पार्लियामेंट में होता, पार्लियामेंट में हो जाता डिबेट, समझबूझ हो जाता, समझ लेते बात को, या फिर तो पार्लियामेंट में तो सरकार जो होती है ट्रैम्पलिंग करती है, लॉ को लाती है, पार्लियामेंट जो होता है, अब मतलब, अ, उसमें लॉ को घुसाती है, ब्रूट मेजोरिटी है, कमेटी भी नहीं बनता, ऑर्डिनेंस लाती है, डिस्कशन का टाइम नहीं देती है, पास करा लेती है। जब पार्लियामेंट को फंक्शन आप नहीं करने देंगे तो पार्लियामेंट तो रोड पर लग ही जाएगा। एक ये भी प्रॉब्लम है कि पार्लियामेंट बना हुआ इसी काम से ना कि डिलिबरेट करेगा, सारे के सारे जो स्टेक होल्डर्स हैं उसको बुला करके समझा जाएगा, कमेटियां बनेंगी और उसके बाद एक ऐसा कानून बनेगा जिससे सभी लोग सेटिस्फाइड हो। वो काम तो सरकार करेगी नहीं। अब पार्लियामेंट जो है, पार्लियामेंट जो है वो सड़कों पे चले आए हैं, अब बातचीत किसानों से हो रहा है, ये काम पहले भी किया जा सकता था। तो या फिर ये काम अगर पार्लियामेंट का नहीं है तो फिर एग्जीक्यूटिव का है, कर सकती है एग्जीक्यूटिव, एग्जीक्यूटिव किसानों से बात कर सकती है, आंदोलन वापस लो, हम जो भी करेंगे। लेकिन ये सारा का सारा एग्जीक्यूटिव का काम और पार्लियामेंट का काम हमारी कोर्ट ले ली है। This is very distressful. ये, ये बहुत, ये जो प्रेसिडेंस है ये बहुत खराब प्रेसिडेंस है कि बिना किसी कॉन्स्टिट्यूशनल चैलेंज के, रिपीट कर रहे हैं, बिना किसी कॉन्स्टिट्यूशनल चैलेंज के, बिना किसी कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल के कोर्ट जो है duly passed by parliament, parliament से एकदम अच्छी तरह से पास किया गया कानून को, इसको वो स्टे कर दिया। ये कोर्ट का काम नहीं था। हम फार्मर बिल, बिल का अगर अगेंस्ट में भी है तो कोर्ट का फेवर नहीं कर सकते, इस कारण से नहीं कर सकते कि अरे बहुत अच्छा कि बहुत अच्छा कि चलो फार्मर बिल स्टे हो गया, ये कोर्ट को ये पावर नहीं था। तो, अ, याद कीजिए, याद दिला रहे, महाराष्ट्र में कोटा लगा, महाराष्ट्र में कोटा लगा 50% एक्सीड कर गया, वहां के हाई कोर्ट जो थी वो उसको स्टे की, स्टे की क्यों? क्या उसका स्टे करना सही था? जो कोटा जब 50% पार कर गया तो क्या, क्या स्टे करना हाई कोर्ट का सही था? अनिमेश बोलिए,
मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट डिफाइंड है सर।
आप पूजा क्या बोल रही है?
सेम है।
ठीक है, एटलीस्ट लॉजिकल तो था कि इट वायलेट्स कॉन्स्टिट्यूशन, लॉजिकल तो था। हरियाणा में भी ऐसे ही हुआ, रिजर्वेशन 50% क्रॉस हुआ, वहां के कोर्ट स्टे के, लॉजिकल तो था कि, कि कॉन्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है। एक बार मंडल कमीशन आया था, मंडल कमीशन आया था तो, अ, लो-, जो एंटी रिजर्वेशन मूवमेंट चला था, बड़ा भयानक चला था एंटी रिजर्वेशन मूवमेंट। उसमें क्या था कि उसमें भी जो, अ, स्टूडेंट्स थे, जो एंटी रिजर्वेशनिस्ट थे, वो बोल रहे थे कि इट इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल, तो वो कोर्ट जो थी उसको स्टे की थी, स्टे की थी। आंदोलन भी था, आंदोलन था, जरूर था, आंदोलन का प्रेशर था, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन का भी क्वेश्चन था, स्टे कर दी। समझ में आया कि चलो, लेकिन यहां पर क्या है, केवल और केवल आंदोलन का प्रेशर है। ये एक ऐसा प्रेसिडेंस है कि अगर कोई लॉ, हम फिर रिपीट कर रहे हैं कि अगर कोई लॉ पार्लियामेंट बनाती है तो अगर बहुत ज्यादा लोग सड़कों पर आ जाएं तो भले कोई कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल ना हो, लेकिन कोर्ट उसको स्टे कर देगी। तो पार्लियामेंट का काम क्या बचा फिर? ये, ये आ, मतलब अजीब है जो कुछ हुआ है, ये बहुत बहुत अजीब है। अब देखिए जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशन, हाँ अनिमेश बोलिए।
सर तेलंगाना में भी अभी रिसेंटली सिक्सटी परसेंट रिजर्वेशन हो गया, टेन परसेंट ई डब्ल्यू एस को मिला था, तो वो भी अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो गया।
देखिए हम लोग अनिमेश ऐसे नहीं डिसाइड कर सकते हैं, अनकॉन्स्टिट्यूशनल हुआ कि नहीं हुआ वो तो कोर्ट डिसाइड करेगी, जो लॉजिक देखिए पढ़ लेंगे, ठीक ना, वो हम लोग नहीं कर सकते। हम लोग ये बोल सकते हैं कि at least there is a controversy, there is a question, तो देयर इज अ क्वेश्चन, वो तो कोर्ट करेगी, फैसला करेगी। लेकिन हम ये बोल रहे हैं यहाँ पर कि farm law में देयर वाज नो क्वेश्चन। आप समझिए, CA citizenship amendment act, citizenship amendment act जो है वो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट जो है उसके खिलाफ भी तो प्रोटेस्ट हुए थे, उसमें तो कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल भी था, बल्कि कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल ही था, उसको तो स्टे नहीं की। आप समझिएगा कि कोर्ट कैसे काम कर रही है। कश्मीर जो है, कश्मीर में थ्री सेवेंटी, 370 में पूरी तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल ही है। वहाँ पर भी हालत यह है कि वहाँ पर फोर्स है, वहाँ के, वहाँ के, वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम भी है, उसको स्टे नहीं की। और उस कानून को जिसमें कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल पर एटलीस्ट डिस्कस नहीं हुआ, एंगल्स तो है लेकिन वो एंगल डिस्कस ही नहीं हुए, और ये स्टे कर देना, ये एक नया लो है, ये याद किया जाएगा अगला 10 20 30 सालों तक या 50 सालों तक किसकी ये भी हमारी सुप्रीम कोर्ट की थी। आगे बढ़ते हैं। किसी को कोई यहाँ इसमें ये आर्टिकल में कुछ प्रॉब्लम है तो आगे बढ़ेंगे फिर, क्योंकि काफी ये था इसमें, मतलब एंगल्स हैं। चलिए हमको लगता है फिर आ, हाँ सुजाता बोलिए।
सर एक बार समराइज कर दीजिए।
क्या समराइज ये कर रहे हैं कि इसमें एक आर्टिकल छपा है, कुल मिलाकर के बात जो है आर्टिकल जो छपा हुआ है उस पर सीधा बात करें। ये आर्टिकल छपा हुआ है, राइटर बोल रहा है कि जो सुप्रीम कोर्ट की है farm law को स्टे, ये जो है it is, it is a terrible constitutional precedent, terrible.
वही बात उठाया है कि बिना किसी कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन के हुए हुए ये कोर्ट जो है इसको कैसे स्टे कर दी, स्टे कर दी, कमिटी बना ली। ये कोर्ट का काम नहीं है, ये दिस इज डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस के बात किया है कि पैसे कैसे आते हैं कैसे जाते हैं। मान लीजिए थोड़े के लिए आप, आप समझिए कि आ, लोग इनकम टैक्स हम लोग पे करते हैं, बहुत लोग करते हैं पे। सरकार बोलती है कि हम जो गरीब लोगों लोग हैं उनको हम फ्री में गैस देंगे, देती है सब्सिडाइज्ड केरोसिन तेल वगैरह वगैरह। और ये जो इनकम टैक्स पेयर है ये जाके दिल्ली पहुँचे और दिल्ली जाके हड़ताल हड़ताल कर दे, तो हमारी सुप्रीम कोर्ट अगर इस हिसाब से चले तो हमारी सुप्रीम कोर्ट जो होगा स्टे कर देगी। तो, तो फिर पार्लियामेंट करेगी क्या आखिरकार? क्या इस तरह से हाथ बांधा जा सकता है? वो भी कोर्ट। ये काम सरकार का है, सरकार देखे समझे, स्टेक होल्डर को मनाए, ये मुद्दा ऐसा ही है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक सत्रह में, बहुत लोग तो सत्रह में पढ़ ही रहे थे, तो ये जो है एक लॉ बना था, ये लॉ बना था, इसमें क्या था कि उस लॉ के बेसिस पे एक, एक रेगुलेशन बना, वो बात को कर रहे हैं। तो आ, ठीक है, वो अब, अब बाकी आप लोग कुछ पढ़िएगा, मैं पढ़ के सुना रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट बोल रही है कि एक, एक रूल बना था जिसमें कि किसी के ऊपर में अगर ऐसा शक हो कि वो एनिमल के साथ में क्रुएल्टी करेगा या उसको मार देगा, तो पुलिस को पावर है कि वो एनिमल को उससे छीन ले और छीन करके वो गौशाला में या कहीं भी जहाँ पर है वहाँ पर वो डाल दे। तो सुप्रीम कोर्ट सरकार को बोली है कि इस प्रोविजन को डिलीट कीजिए, इस पर्टिकुलर प्रोविजन को, जिसमें कि वो लोग, मतलब कहने का मतलब है कि नेचुरली कोई मुस्लिम होगा जिसके पास गायें होंगी, तो पुलिस को शक हो जाएगा कि तो गाय को मार देगा, तो पुलिस उठा करके वो गौशाला में डाल देगी और इसका रोजी रोटी जो है यहीं से चलता था, तो इसका रोजी रोटी गया। तो यही बात को उठा करके बोला गया है कि, कि स्टे कीजिए, कि जिसमें बोला गया है कि allowed authorities to seize cattle on a mere suspicion, mere suspicion, cruelty हुआ नहीं है, mere suspicion that they suffered cruel treatment at the hands of their owner and were being primed for slaughter. और जब ये केस खत्म होगा तब उस आदमी को गायें मिलेंगी जो, जो बूढ़ी हो चुकी होंगी तब तक।
तो जब तक अभी प्रूफ भी नहीं हुआ तब तक वो उसका हाथ से निकल गया। तो ये एक मुद्दा है, आप लोग बहुत अच्छा से जान रहे हैं कि क्यों इस तरह के कानून बनाए गए हैं। ये, uh, the rules were framed under prevention of cruelty to animals. तो एक और ही बात है कि इससे क्या है ना, सोसाइटी पोलराइज हो रहा है, नेचुरली पोलराइज होगा, क्योंकि किसी का जिससे रोजी रोटी चलता है अगर उस चीज को छीना जाए तो वो होगा। बाकी प-, पढ़िएगा। जेंडर कंडीशनिंग, चलिए ये भी बोल ही देते हैं, आगे छोड़ेंगे कुछ, ये वाला बोल देते हैं। 50 साल की आंगनवाड़ी वर्कर थी, एक टेंपल में गई, टेंपल में गई, उसके बाद उसका रेप और मर्डर हो गया। तो, तो कल्प्रिट जो है वो लिखा हुआ है, a priest and two of his associates. ठीक है, ये मुद्दा आप लोग से हम थोड़ा बहुत डिस्कस कर चुके हैं। तो अच्छा, ये, अ, तो हमारी जो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन है उसकी हेड चंद्रमुखी देवी है। ये बोलती हैं कि कई बार बोलते हैं औरतों को कि अकेले मत निकला करो, अकेले मत निकला करो रात में, मानती नहीं है। अरे एक बच्चा को भी छोटा लेकर के तुम गई होती तो ये घटना नहीं होता ना। मतलब कि औरतें अगर रात में निकलती है, साथ में हस्बैंड हो या बेटा हो या जो हो, तो उनके साथ कोई छेड़खानी नहीं होता। मतलब ये अगर कहना है, जबकि हम लोग मतलब सैकड़ों केस देखते हैं कि हस्बैंड लेके जा रहा है, हस्बैंड को पीट के बांध के रेप होते हैं, बॉयफ्रेंड के साथ होती है लड़कियां, रेप होते हैं। तो ये तो एक तो एक अपने आप में एक इशू है ये कि ये, अ, एक बात। दूसरी बात ये है कि, अ, ये बहुत बड़ा prejudice है। prejudice ये है कि, अ, ब्लेमिंग द विक्टिम, जो जिसके साथ में कुछ हुआ वो ही खराब था। ये एक बहुत ब-, बहुत बड़ा प्रॉब्लम है ये, ये हमारा सोसाइटी का। तो पुलिस वाले, अ, के पास जाएंगे और बोलेंगे कि मेरा पर्स छिना गया, तो आप शाम को छह बजे निकले ही क्यों थे? तो अपना ड्यूटी, मतलब आपके एरिया में लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम है, आप वो नहीं देख रहे हैं, आप विक्टिम को ब्लेम कर रहे हैं, आपका ड्यूटी नहीं ठीक से हो रहा है इसलिए क्राइम हो रहा है। तो ये जो ब्लेम करने का जो सिस्टम है, और खास करके अगर जिनको विमेन राइट्स के लिए बनाया गया, जो बॉडी बनाया गया हो, नेशनल कमीशन फॉर विमेन, अगर वो इस तरह से बोल, अगर इस तरह से अगर बोलेंगे तो ये जो होगा इसका इफेक्ट बहुत ही खराब होगा। और ये जो, जो, जो लोग इस तरह के क्राइम को कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही मोरल बूस्टर टाइप का होगा। तो बड़े इनसेंसिटिव है, बहुत ही इनसेंसिटिव अटरेंस है। और यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है, स्क्यूड सोसाइटल जेंडर कंडीशनिंग। तो व्हाट इज कंडीशनिंग? साइकोलॉजी वाले, व्हाट इज कंडीशनिंग? अमर आवाज जब आएगा ही नहीं तो आप क्या कीजिएगा, माइक्रोफोन ऑन करिए, आप चैट में लिख दीजिए, हम कुछ कुछ देख लिया करेंगे। आरती बोलिए।
Conditioning is basically learning.
हाँ ठीक है, लर्निंग ध्यान रखिएगा आप लोग, बाकी लोग, कंडीशनिंग जहां लिखा होता है कंडीशन नहीं, कंडीशनिंग, उसका मतलब लर्निंग होता है। तो, तो ये जो है ये ज, आ, कि ये हमारा लर्निंग है, सोसाइटल जेंडर लर्निंग ऐसा ही है। तो प्रिमिटिव माइंडसेट, माइंडसेट है। Lawlessness is overlooked and responsibility is pinned on the women. बाकी बातें उठ ही चुकी है कि ये तभी खत्म होगा जबकि लोग जो विमेन को मेन जो, जो कमांड में है वो विमेन को जब वो एक प्रॉपर्टी के रूप में समझते हैं और उनको घर की चार दीवारी से नहीं बाहर निकलने देते हैं तो ये क्राइम होंगे। ये एक जैसे ही पब्लिक प्लेसेज में विमेन का संख्या बढ़ेगा वैसे ही क्राइम जो होंगे वो धीरे-धीरे करके कम हो जाएंगे। ये बिल्कुल साइकोलॉजिकल है, तो ये बहुत ज़रूरी है। और दूसरी तरफ में अगर बात करें तो हालत कई बार ऐसे होते हैं कि रेप विक्टिम को उसके घर वाले ही घर से निकाल देते हैं, ऐसे भी केसेज हैं। तो प्रॉब्लम है कई जगह पे, बाकी बातें साइकोलॉजी में करेंगे, यहाँ पे नहीं। अब कई बार बोल चुके हैं, फिर वही बातें उठने लगेंगी तो बाद में देखा जाएगा। इसमें राइटर लास्ट में लिख रहा है कि क्या जमाना है, 2021 में हम लड़कियों को ये नहीं बोलते कि चांद पर चली जाओ, हम बोलते हैं कि अंधेरे में मत निकलो।
ये सब जो है कल cover होगा जो छोड़ते जा रहे हैं। आ, ये जो आर्टिकल है, it is very important for psychology students, psychology optional बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम लोग साइकोलॉजी में prejudice और डिस्क्रिमिनेशन चैप्टर पढ़े थे कि क्यों हम लोग दूसरे ग्रुप से नफरत करना शुरू कर देते हैं। उनके दूसरा ग्रुप कोई भी हो, हिंदुओं के लिए मुस्लिम, मुस्लिमों के लिए हिंदू, या कोई भी अपर कास्ट के लिए दलित, और इस तरह से कहीं भी जहां पर कि कॉन्फ्लिक्ट हो, तो वो हम प्रेजुडिस्ड होते हैं, तो होते हैं, कई बार सबटली भी होते हैं। अगर मान लीजिए कि कोई हिंदू और मुस्लिम दोनों के ही हम बात कर ले रहे हैं कि अगर एक दूसरे को देख के डिस्क्रिमिनेट नहीं करेंगे, बैठेंगे भी साथ में, लेकिन जब तक बैठे रहेंगे ना तब तक अलर्ट रहेंगे, तक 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 हो रहा हो अगर, तो ये जो है अंदर अंदर है, रिकॉग्नाइज नहीं होगा कि ये है, बट होता है। तो हम लोग पढ़े थे, तो जब कभी आप UPSC का सेकंड पेपर में अगर इंडियन डेटा अगर उसमें आप डाल देंगे तो आपका आंसर बहुत ही अच्छा हो जाएगा। तो इसमें कुछ इंडियन डेटा है कि मतलब जनरली साइकोलॉजी के जो बुक्स हैं वो अमेरिका में लिखे गए हैं, तो वो ब्लैक एंड व्हाइट्स के जो आपसे डिस्क्रिमिनेशन और प्रेजुडिसेज हैं उसको एड्रेस करते हैं। इस आर्टिकल में हिंदू मुस्लिम को लेकर के वो बात किया है, उठाया है बात कि पेंडेमिक के दौरान में जो बच्चे हैं वो एक दूसरे से मिल नहीं पा रहे हैं। तो ये तो हम लोग बात कर ही चुके हैं कि लर्निंग केवल ये नहीं है कि आप कुछ सीख लेते हैं, कुछ काम करना सीख लेते हैं, पैसा कमाने लायक हो जाते हैं, आ, मशीन ठीक कर लेंगे, डॉक्टर बन जाएंगे। एक बहुत बड़ा पार्ट है कि आप लोगों को कैसे हैंडल करते हैं। तो लोगों को हैंडल करना तभी सीखेंगे जबकि लोग आपसे मिलेंगे। तो बच्चों का एक साल जो है वो कांटेक्ट के बिना बीता है, it will have psychological implication. खास करके अगर अलग अलग कास्ट एंड कम्युनिटी के लोगों से अगर मेलजोल हो तो फिर उससे prejudice के घटने के भी चांसेस रहते हैं। लेकिन हम साइकोलॉजी में पढ़े थे कि कई बार ज्यादा मिलना prejudice को बढ़ाता भी है, तो इसमें उस बात को उठाया है कि कि कांटेक्ट बढ़ाया जाए। तो बहुत सारी बातें हैं, आप तो पढ़ेंगे उसको। तो कॉन्टैक्ट हाइपोथेसिस, जिसको यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कॉन्टैक्ट हाइपोथेसिस, ये गॉर्डन ऑलपोर्ट का था। उनका कहना था कि अगर, अगर हमारे केस में कि हिंदू और मुस्लिम अगर आपस में मिलेंगे और फ्रेंडशिप होनी शुरू हो जाएंगी तो prejudice घटेगा। लेकिन, लेकिन जरूरी नहीं है। कई बार क्या होता है कि आपकी कि फ्रेंडशिप हमारा हिंदू और मुस्लिमों से हो, एक दूसरे का, लेकिन फिर भी नफरत जो है वैसे ही हो। क्यों? क्योंकि तब हम क्या करते हैं कि अपने फ्रेंड को हम लोग एक्सेप्शन मान लेते हैं, अरे वो तो एक्सेप्शन है, बाकी तो वैसे ही होते हैं। तो ये एक बड़ा प्रॉब्लम है। तो एक इसमें एक, एक एग्जांपल दिया है कि आ, केरल का किसी जगह का नाम लिया है कि देखते हैं, एक तो वो बहुत सारी बातें हैं, साइकोलॉजी वाले लोग इसको अच्छा से पढ़िएगा, बल्कि इसको कॉपी करके और जो नोट्स हम दिए थे prejudice एंड डिस्क्रिमिनेशन का, वहां पर आप इसको पेस्ट कर दीजिएगा, ये काम आएगा, UPSC में काम आएगा। तो एक है नफरत का, एक दूसरा बात बताया है कि आ, क्या होता है कि नफरत के कारण जब कोई रेंट उंट लेने के लिए कोशिश करता है कोई पर्सन कि जैसे कोई मुस्लिम किसी हिंदू एरिया में लेना चाहेगा तो लोग नहीं देंगे, तो वो फिर वो क्या करेगा, वो मुस्लिम एरिया में जाएगा, तो इससे क्या होगा कि होमोजेनाइज्ड हो जाएगा एरिया, हिंदू एरिया मुस्लिम एरिया, तो कॉन्टेक्ट तो बनेंगे नहीं वहां पे। एक तो प्रॉब्लम है ही है। एक ये है कि क्यों कालीकट में, इस यहाँ पर एक, एक बुक के बारे में लिखा हुआ है कि क्यों कालीकट में हिंदू और मुस्लिम आराम से रहते हैं और अलीगढ़ में नहीं रह पाते, ये एक मुद्दा उठाया है। तो उसको उठाया है कि आ, कालीकट का बारे में बात किया है कि कालीकट में ऐसा क्या है। तो कालीकट में क्या है कि पर्सनल लेवल पे कल कांटेक्ट नहीं है, पर्सनल लेवल पे कांटेक्ट हाइपोथेसिस तो है, उससे भी prejudice कम होते हैं, लेकिन नहीं भी कम हो सकता है। अगर ये कम्युनिटी लेवल पे कांटेक्ट अगर हो जाए तो prejudice निश्चित तौर पे कम होंगे, यानी एक दूसरे कम्युनिटी से लोग इंटरैक्ट करना शुरू कर देंगे at level of community, repeat कर रहे हैं, not individual, level of community, तो prejudice कम हो जाए। कैसे इंटरेक्ट करेंगे? सोचिए कोई अगर कालीकट में है तो कालीकट में कोई मलयाली संगठन बन गया, मलयालम प्रमोशन, तो मलयालम का जब प्रमोशन का बात होगा तो नेचुरली हिंदू मुस्लिम दोनों रहेंगे, हो गया कम्युनिटी लेवल पे कॉन्टैक्ट। दूसरा कैसे हो सकता है कॉन्टैक्ट? दूसरा कॉन्टैक्ट हो सकता है कि सोचिए एक लेबर ऑर्गेनाइजेशन बन गया, तो लेबर ऑर्गेनाइजेशन जैसे बनेगा फिर वही हो जाएगा, हिंदू मुस्लिम तो दोनों साथ में रहेंगे, वो उनके इंटरेस्ट एक जैसे होंगे, लेबर वर्सेस फैक्ट्री ओनर, तो लेबर वर्सेस फैक्ट्री ओनर या ऐसा कुछ अगर होगा तो कॉन्ट्रैक्ट जो होंगे वो कॉन्ट्रैक्ट कम्युनिटी लेवल पे बनेंगे और इससे prejudice कम होगा। Prejudice कम करना, अब आप कुछ लोग ऐसा सोच सकते हैं prejudice कम करने का जरूरत ही क्या है, तो जरूरत है शांति से जीने के लिए, अपने ग्रोथ को रियलाइज करने के लिए। अगर हम लोग ट्रिवियलिटीज में, अगर हम लोग सब छोटी छोटी बातों में उलझ जाएंगे कि ऐसा करें, मतलब वो कम्युनिटी हमारे साथ इतना जुल्म किया, वहां पे ऐसा हुआ ऐसा जो भी, तो हम अपने लाइफ को आप फुल पोटेंशियल में नहीं पहुंच पाएंगे। शांति और जस्टिस, जस्टिस होना है और शांति भी जरूरी है ताकि आप कुछ बड़ा गोल को रियलाइज कर सके। नहीं तो फिर अबुल अब्दुल कलाम आजाद आ, आप देखे हैं कितना सिंपल, कितना सिंपल लाइफ है और, आ, था, और डेवोइड ऑफ एनी बाइगोट्री, गीता भी पढ़ते थे और, आ, इस्लाम का भी टेनेट्स को समझते थे। तो ये इस तरह के लोग जो होते हैं वो ज़्यादा तरक्की कर पाते हैं। तो अपना अगर आप सोशल गोल को लेंगे तो अलग मुद्दा है, लेकिन अगर अपना अचीवमेंट चाहिए तो जरूरी है कि शांति से नफरत को हटाया जाए। आगे बढ़ते हैं हम लोग, ये नहीं कवर कर रहे, कल कवर होगा, ये भी कल कवर होगा। ये वाला हम कई बार क्लास में बोलते हैं इस मुद्दे को कि एडवर्टीजमेंट्स जो होते हैं ना, ये एडवर्टीजमेंट्स जो होते हैं अगर these are misleading, तो इनको जरूर रोकना चाहिए। अब तो बात किए थे आप लोगों से कि ये जितने सारे साबुन वाले बोल रहे हैं कि ये कोविड के अगेंस्ट में इफेक्टिव है, ये सब पे बैन लगना चाहिए था। कोविड स्पेसिफिक ऐसा बोलने का कोई मतलब नहीं था। या जितने सारे आजकल मसाला और क्या-क्या घूम रहे हैं टीवी में कि ये इम्यूनिटी बढ़ाइए, इम्यूनिटी बढ़ाइए, और आ, उसी में बोल देते हैं कोरोना के लिए भी इफेक्टिव है, दिस इज वेरी बैड। खैर, खैर हम वहां पे नहीं जा रहे हैं। सबसे बड़ा मजेदार बात यह है कि जब आ, नजर सुरक्षा कवच, तो नजर सुरक्षा कवच जो है वो 4000 का पहनिए तो लोगों का नजर से बचाएगा। अब ये नजर होता क्या है वो तो जिसको है उसी को पता है। खैर, तो नजर सुरक्षा कवच। उसी तरह से आजकल एक हनुमान चालीसा यंत्र आया हुआ है, कहाँ गया? तो हनुमान चालीसा यंत्र, तो हनुमान चालीसा यंत्र का दावा है कि ये जो होगा ये भी कुछ कुछ मतलब बचाता है, कुछ भी सुपरनेचुरल है वो सब देखिएगा। तो एक बॉम्बे हाई कोर्ट में केस आया हुआ है कि ये मुंबई में एक लॉ है, उसका नाम है Maharashtra prevention and eradication of human sacrifices and other inhuman evil and Aghori practices and black magic act. आप लोग बता सकते हैं एक्ट बनने के पीछे कुछ कहानी है ना? महाराष्ट्र में अंधविश्वास के अगेंस्ट में एक लॉ है, कर्नाटक में भी ऐसा एक लॉ है। क्या इसके पीछे कुछ कहानी है कि ये कानून क्यों बना था? ठीक है, याद दिला रहे हैं। एक वहां पर्सन हुआ करते थे, his name was Narendra Dabholkar. ये दाभोलकर जो थे एक समिति बनाए थे, किसी को याद है उसका नाम? दाभोलकर कौन सा समिति बनाए थे?
नहीं याद है। दाभोलकर जो समिति बनाई थी इसका नाम था अंध अंधश्रद्धा निर्मूलन समिति, ठीक। तो ये जो है आ, ये कानून है वहां पे। तो ये जो वहां पर केस बम्बई कोर्ट में किया है कि बोला है कि ये ये भगवान के नाम पर कोई भी चीज बेचना कि भगवान के शक्तियां इस पे है, ये जो है it is illegal, ये इसी कारण से, ये ये एक्ट के कारण से। तो जज लोग भी स्टेट गवर्नमेंट और बोले हैं कि अगर ऐसा है तो रजिस्टर कीजिए क्राइम, जो इस तरह का एडवर्टीजमेंट करते हैं, मतलब इस तरह का कि भगवान का पावर उनके पास में है, नजर सुरक्षा कवच यंत्र, मतलब कुछ सुपर नेचुरल टाइप का, और ये हनुमान चालीसा यंत्र। तो सवाल ये तो उठेगा ही कि भगवान अगर हैं तो उन्हीं को क्यों ये पावर दे करके रखे हुए उठेंगे। तो एनीवे, तो ये है, ये भी एक मुद्दा है। हाँ पूजा क्या बोल रही है?
तो सर इसमें वो पंडित लोग भी आएंगे जो मांगलिक का पूजा करवाते हैं वो सब?
आ, आने को तो आ सकते हैं अगर इस कानून में अगर अगर ऐसा कुछ स्पेसिफिक एक्सक्लूजन नहीं होगा तो, क्योंकि कानून तो हम लोग पढ़े नहीं, लेकिन अगर एक्सक्लूड कर दिया होगा कि मांगलिक वगैरह को हो, हो सकता है एक्सक्लूड भी कर दिया हो तो तो आएंगे फिर। हाँ देखिए, अगर बात करें तो महामृत्युंजय जब भी आना चाहिए इसमें, क्योंकि उसमें भी है कि इसके करने से मृत्यु टल जाएगा, तो आना तो चाहिए। लेकिन अब उसको बात वही उठता है कि इस लॉ में किस तरह से रखा हुआ है, क्योंकि जब लॉ बना होगा तो ये सब पॉइंट सोचे होंगे लोग, और जो डेली बेसिस के जो प्रैक्टिसेज हैं उसको जरूर ये लोग बाहर करके रखे होंगे, ये हमको लगता है। और अगर नहीं रखे हैं तो फिर एक आदमी होना चाहिए जो उस पर क्वेश्चन उठाए। तो हमको लगता है अगर इस तरह का क्वेश्चन अगर उठाया जाएगा ना तो फिर लॉ ही बदल दिया जाएगा, क्योंकि ज्यादा लोग आ जाएंगे उस उस कैटेगरी में जो इस लॉ के अगेंस्ट में हो जाएंगे। तो ये डायन वगैरह का जो यहाँ झारखंड में बड़ा चलता है, डायन का नाम पर मार देते हैं। अभी पता है ये इधर में एक फेस्टिवल हुआ था, बच्चे जो है ना उनका उनको पेट दागा गया। अभी एकदम रिसेंट की बात कर रहे हैं, सप्ताह भर दस दिन का बात है, झारखंड में बात कर रहे हैं। पेट दागा गया कि पेट दागना मतलब कि लोहा गर्म करके और पेट में लगाना, कि इससे क्या होगा उनको फ्यूचर में पेट का बीमारी नहीं होगा। तो ये सब जो प्रैक्टिसेज है ना जो बड़े इनह्यूमन टाइप के लग रहे हैं, इनको आ, मतलब इन, इस तरह का कानून से रोकना जरूरी है।
चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग।
सर ये बहुत होता है, मेरा भाई का भी हुआ था।
हाँ, तो ये, अच्छा, कोई प-, पार्टिकुलर दिन होता है क्या मेरा?
वो नहीं मालूम, लेकिन मेरा भाई का भी हुआ था कि पेट दर्द भविष्य में नहीं होगा इस टाइप से।
हाँ, तो ये जो है ये अंधविश्वास है, ये जिसके खिलाफ में बिरसा मुंडा इतना फाइट किए लेकिन कुछ ये कुछ नहीं हुआ। इसका देखिए एक्चुअली और भी एक बात हम बोलेंगे हम कि एक बात दूसरा एंगल ले, थोड़ा हम ये में चले गए थोड़ा एक्सट्रीम में, कि देखिए ये सब जो प्रैक्टिसेज है ना, ये प्रैक्टिसेज एक कानून बनाने से नहीं रुकेंगे, इसका इलाज जो है वो एजुकेशन ही है। जैसे सरकार बोलती है ना कि हम, अ, कानून लाएंगे बच्चा पैदा करने पर कि दो बच्चा या एक बच्चा जो भी सरकार है, वो इलाज नहीं है। इलाज तो एजुकेशन ही है। एजुकेशन जो है उसका बहुत, अ, इल्यूमिनेटिंग इफेक्ट है। तो बेहतर है कि सर, मतलब सरकार जो है एजुकेट करे, तो एजुकेट करने से क्या होगा कि वो अपने आप खत्म हो जाएगा। फोर्स लगा करके कितना लोगों को रोकेंगे, वो लग, वो असंभव हो जाएगा, वो फोर्स कमजोर पड़ जाएगी अगर सारे के सारे लोग एक ही तरह से सोचना शुरू कर दे तो। आगे बढ़ते हैं। हम्म, ये ब्लैंक क्यों है? एक मिनट। anaemia के बारे में एक आर्टिकल आया था कि, अ, India में एनीमिक लोग काफ़ी ज़्यादा है, खास करके India के जो विमेन है वो काफ़ी एनीमिक है, anaemia है। तो anaemia जो होता है वो, चलिए आप लोग बताइए, anaemia जो होता है किस चीज़ का कमी के कारण होता है? दीपक बताइए।
सर आयरन का कमी से।
किसी के पास और भी कोई आंसर है, ये आंसर सही है तो हाथ उठा के रखिएगा।
सर वो हीमोग्लोबिन का कमी।
अच्छा नहीं आया तो ठीक है, आयरन ही है मेन। अमर, अमर से तो उधर इधर देखना पड़ेगा हमको।
अनिमेश?
आरबीसी।
नहीं, वो ठीक है। एक्चुअली अगर सब्सटेंस का बात करें तो आयरन सही है, बट फॉलिक एसिड और कोबाल्ट भी रोल प्ले करता है। तो ये दोनों भी आप कई बार देखेंगे कि anaemia वाले लोगों को डॉक्टर फॉलिक एसिड भी दे देता है और विटामिन बी ट्वेल्व, इसमें कोबाल्ट होता है विटामिन बी ट्वेल्व में। तो विमेन को anaemia ज़्यादा है India में, आ, कई सारे कारण है, pregnancy, periods, blood disorders, cancers, inherited disorder, infectious disease. India में जो अभी सर्वे हुआ है उसमें पंद्रह राज्यों में more than half of the children are anaemic, ये भी एक प्रॉब्लम है। तो anaemia का जो डेफिनेशन है विमेन में अगर ट्वेल्व ग्राम पर डेसीलीटर से कम हीमोग्लोबिन हो और, और अगर मेन में थर्टीन ग्राम पर डेसीलीटर से अगर कम हो तो anaemia बोलते हैं। तो जो पहाड़ी स्टेट है वहां पर anaemia ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि यह ये लोग जो है राइस और वीट पर ज़्यादा डिपेंडेंट रहते हैं। पहाड़ी एरिया में सब्जियां जो कहीं उगती अगर कहीं हो तो वो सब्जियां ताज़ा ताज़ा पहुंच नहीं पाती हैं। तो सब्जी में भी विटामिन सी होता है, ये सॉरी ये हमारा विटामिन सी तो होता ही है बट आयरन होते हैं तो आयरन नहीं मिल पाते। तो एक है कि फ्रेश, फ्रेश फ्रूट या फ्रेश वेजिटेबल्स पहाड़ों में अवेलेबल नहीं होता, ये एक रीजन है डिफिशियंसी का पहाड़ी एरिया में। लेकिन एक बड़ा मुद्दा इसमें उठाया है, वो आप लोग को समझा रहे हैं, जिस कारण से मैं इस आर्टिकल को एक्चुअली वही पकड़े कि मुद्दा ये है ना कि साइकोलॉजी वाले लोग, व्हाट इज नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भूल गए। Normal distribution is a curve. इसमें देखा जाता है कि सोसाइटी के मैक्सिमम लोग किसी एट्रीब्यूट पे कहां पर है, ऐसा होता है। It is like this, this is normal distribution curve. ये हम सोचिए ये हाइट का लिए है, तो हाइट का लिए है तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है, मतलब कि ये जो एरिया है ना, यहाँ पे इस एरिया में सबसे ज्यादा लोग हैं। यहाँ पर आप एरिया देखा जाता है नीचे पे कितना एरिया है, तो यहाँ पे सबसे ज्यादा लोग हैं। तो एक पर्टिकुलर पॉइंट ऐसा आएगा, सोचिए 160 सीएम, अभी एक मेल का बोल रहे हैं जैसे 160 सीएम, तो 160 सीएम जिसका हाइट है उससे, उससे ज्यादा हाइट 50% लोगों का है और कम हाइट 50% लोगों का है और ठीक बीच में है। तो जो 50% परसेंटाइल पर है उसको बोलते हैं हम लोग बेल शेप्ड कर्व का, वो एवरेज पर है, मीन पे है, और जहाँ पर लोग सबसे ज्यादा कंसंट्रेटेड रहते हैं वो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है। मतलब कि सारे के सारे एट्रीब्यूट्स जो होते हैं, लगभग सारे के सारे एट्रीब्यूट्स, उसमें नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन जो कर्व होता है that is bell shaped curve. Bell shaped curve का मतलब हो गया कि मैक्सिमम लोग जो होते हैं वो मिडिल के आसपास ही होते हैं। तो this is bell shaped curve. ये हाइट का हम बता दिए कि ये नॉर्मल अगर डिस्ट्रीब्यूशन है तो ऐसे ही ये कर्व बनेगा, 50% मतलब कि मैक्सिमम लोग जो होंगे अराउंड द मिडल। तो तब क्या है कि एक और भी ले एग्जांपल, एक और लेते हैं, ब्लड प्रेशर का लेते हैं। ब्लड प्रेशर का है तो आप मैक्सिमम लोगों का, चाहे टेम्परेचर कहते हैं, आजकल कोविड में टेम्परेचर खूब चल रहा है, तो मैक्सिमम लोगों का टेम्परेचर जो होगा वो हमेशा 98 डिग्री फ़ारेनहाइट होगा और कुछ इस तरह से बनेगा कर्व, और 97 भी किसी किसी का होगा जो बॉडी का एवरेज टेम्परेचर 90, आ, 99 भी रहेगा। अब 100 वाले जो होंगे वो बहुत बहुत कम होंगे, जिनका नॉर्मली रहता होगा वो ऐसे ग्राफ गिर जाएगा, इस तरह से गिर जाएगा ग्राफ, बड़ा स्टिप रहेगा। तो लोग जो होंगे इसी टेम्परेचर रेंज के बीच में रहेंगे। तो ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का बात कर रहे हैं कि बात ये है ना कि थोड़ा बात क्या बोलना चाह रहे हैं कि कुछ समझाना चाह है इसलिए कुछ कुछ और बात कर रहे हैं। बात ये कर रहे हैं कि बेस्ट टेम्परेचर क्या है होगा ना कि डॉक्टर बोलेगा आप बोले टेम्परेचर ठीक है जी, तो ठीक है, तो कैसे बोल रहे ठीक है, मैक्सिमम लोगों का नॉर्मल है, आपका अभी नॉर्मल है, आपका अभी 98 है, मैक्सिमम लोगों का 98 रहता है। लेकिन सोचिए ऐसा हो भी रहा है कि अब पता चल रहा है कि नहीं लोगों का टेम्परेचर गिर रहा है, 97 जा रहा है, तो 97 जा रहा है तो एक जमाना आएगा ना आज से 50 साल बाद जब 96 होगा टेम्परेचर तो बोलेंगे हाँ हाँ बिल्कुल नॉर्मल है, 98 हुआ अरे फीवर है तुमको। तो कैसे डिसाइड करते हैं कि नॉर्मल क्या है? नॉर्मल डिसाइड करने के लिए करते हैं कि बहुत लोगों का सर्वे करते हैं और सर्वे करके निकाल लेते हैं कि मैक्सिमम लोग जो हैं इसी में हैं। अब सोचिए ना कि अब हमारा जो आईक्यू है, हमारा जो आईक्यू है बोलते हैं ये हंड्रेड, हंड्रेड है, तो 100 है, बट स्कोरिंग का थोड़ा बात कर ले कि एक जमाना में जिसका 110 आईक्यू होता था आज से 100 साल पहले 110, तो वो अच्छा आईक्यू वाला है। आजकल क्या है ना कि उसका जितना आईक्यू था उतना आईक्यू हम लोगों का हो गया है, एवरेज आईक्यू हो गया है, आईक्यू बढ़ा है लोगों का। क्या उसको बोलते हैं, क्या इफेक्ट है, कोई बताइए कौन सा इफेक्ट है जिसको बोलते हैं कि आईक्यू बढ़ गया लोगों का, सौ साल में आईक्यू बढ़ गया। अच्छा, लगता है साइकोलॉजी वालों का मेमोरी लैप्स हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं। ये जो है, ये आईक्यू जो है इसको बोलते हैं, कोई नहीं बताया, लेकिन इट वाज फ्लाइन इफेक्ट, देख लीजिएगा। तो ये क्या है कि अगर यहाँ पर बात कर रहे थे कि ये, ये एक बेल शेप्ड कर्व है, बेल शेप्ड कर्व में क्या है, आ, अच्छा अब लेट हो गया ममता, कुछ बोल रही है क्या दूसरा बात? अच्छा देखते हैं एक और। तो ये बात ये है कि पहले क्या था, बेल शेप्ड कर्व इस तरह का बन रहा था आईक्यू का, अब क्या है बेल शेप्ड कर्व ऐसे बन गया है क्योंकि आईक्यू यहाँ पे, यहाँ पे प्लॉट किया है, तो आईक्यू बेल शेप्ड कर्व क्योंकि आईक्यू लोगों का बढ़ गया है। हम बोलना ये चाह रहे हैं ना कि हम तो गुलाम देश थे, हमारा एजुकेशन, हमारा रिसर्च बहुत कम हुआ है। साइकोलॉजी में तो हालत यह है कि ज़्यादातर बुक्स जो हैं वो विदेशी ही होते हैं। अब जा कर के धीरे धीरे हम लोग कैचअप किए हैं पिछला बीस साल के अंदर में। तो बात ये बोलना चाह रहे थे कि जितना सारा स्टडी हुआ है, लोगों का नॉर्मल क्या है वो मैक्सिमम यूरोपियन कंट्रीज में है। यूरोप में, अमेरिका में क्या नॉर्मल है, तो यूरोप और अमेरिका में जो नॉर्मल है दैट इज ट्वेल्व जो है, इतना तो फीमेल का वहां पे होता ही है, ट्वेल्व नॉर्मल लगभग सबका, मतलब नॉर्मल है ये, ये सब लगभग सबका ट्वेल्व ग्राम पर डेसीलीटर होता है, तो इसको बोले दिस इज नॉर्मल. तो हम क्या है यहाँ पर डॉक्टर, जब डॉक्टर देखता है तो लेडी का कितना निकलता है, एट निकलता है, तो बोलता है अरे तुमको तो anaemia है। लेकिन इसका जो स्टैंडर्डाइजेशन है, बहुत अच्छा समझिएगा, स्टैंडर्डाइजेशन वो यूरोप में और अमेरिका में हुआ है स्टैंडर्डाइजेशन, तो it might not be valid in India. एक, एक बात है कि वो हो सकता है ना कि यूरोप के लेडी का उतना होता हो, इंडियन जो जेनेटिक रूप से उतना प्रीडिस्पोज्ड हो कि हाँ अगर आप एवरेज निकाले तो दस आ जाए, तो आप जैसे इंडियन स्टैंडर्ड में ले आएंगे तो हो सकता है कई सारी फीमेल जो होंगी, जब हम बोलते हैं कि हमारी कई राज्यों में फिफ्टी परसेंट वुमेन एनीमिक है तो हो सकता है ट्वेंटी परसेंट रह जाए, और अमेरिका में अगर देखेंगे तो वहां भी ट्वेंटी परसेंट ही एनीमिक हो, लेकिन वहां पर आपका स्टैंडर्ड ट्वेल्व रहेगा। तो ये एक, एक इशू दिख रहा है क्योंकि इवन ग्रीन रेवोल्यूशन हमारे यहाँ पे हुआ, हमारा खान पान अच्छा हो गया, पहले तो काफी अकाल भी पड़ते थे, फिर भी हमारा जो, हमारी खास करके फीमेल का जो हीमोग्लोबिन वो बढ़ ही नहीं रहा है। तो कितना आयरन का गोली खिलाते रही है वो बढ़ ही नहीं रहा है। तो ये एक मुद्दा उठाया है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि कुछ ऐसा मतलब स्टैंडर्डाइजेशन का प्रॉब्लम है कि India में क्या अलग से स्टैंडर्डाइजेशन करना चाहिए कि ताकि पता चल सके कि सही में anaemia कितना है, ऐसा तो नहीं हम जेनेटिकली प्रीडिस्पोज्ड हैं कि हमारा इतना ही होगा। इसमें मुद्दा उठाया है कि कई सारी फीमेल जो होती है उनका सिक्स होता है हीमोग्लोबिन, लेकिन वो ठीक है, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो ये ये मुद्दा है इसमें एक बड़ा, ये बहुत इंटरेस्टिंग मुद्दा है ये। तो बाकी पढ़ लीजिएगा। हम समझाना ये चाह रहे थे ना कि India में कई चीज का स्टैंडर्डाइजेशन नहीं हुआ है। जैसे सोचिए आप, अगर यूरो, अगर ब्रिटेन में अगर निकलेगा मिलिट्री के लिए भर्ती निकला है, तो मिलिट्री के लिए भर्ती निकला है तो कितना हाइट मांगेगा? मांगेगा वो 175 सेंटीमीटर एटलीस्ट। अगर हम उसी स्टैंडर्डाइजेशन पे यहाँ पे मांग दे तो, तो यहाँ पे मिलेंगे नहीं फौज, फौज में कोई। तो यहाँ पे 167 या 167 सेंटीमीटर मांगा जाता है, क्योंकि पता है कि दिस इज आवर स्टैंडर्ड। ये तो हाइट का कर लिया, लेकिन उसमें भी काम करने का जरूरत है। गाजियाबाद में एक नया नया एक क्रिमेटोरियम बना था, नया नया, तो बारिश हो रहा था, कुछ लोग नेचुरली सारे के सारे मेल थे क्योंकि फीमेल तो जाती नहीं है शमशान घाट में, तो 24 लोग वहां थे, बारिश हो रहा था और वो छत गिर गया, छत गिर गया, 24 लोग मारे गए। नया नया बिल्डिंग था, बताने का आप लोगों को जरूरत नहीं है कि कैसे बना होगा, क्या क्या अंदर में होगा कि ये, ये कांड हुआ, किसको किसको फायदा हुआ होगा। तो बड़ा नेक्सस है, बहुत बहुत नेक्सस है, पॉलिटिकल पैट्रोनेज, किसको ठेका देना है, कैसे कैसे बंदरबांट होगा, सब कुछ, सब कुछ फिक्स होता है कि इतना इतना बटेगा। तो वैसे में तो इंफीरियर मटेरियल लगेगा ही, फेवरेटिज्म होता है। तो ये अगर, अगर सिस्टम ही अगर ये बनवाया और सिस्टम ही इसका फिर जांच करेगा तो कुछ निकल के नहीं आएगा। तो जुडिशियल इंक्वायरी अगर होता तो कुछ निकल के आ जाता।
चलिए एक छोटा सा क्वेश्चन पूछते हैं, पेटेंट कितना दिन के लिए मिलता है मेडिसिन पे? आकांक्षा,
Sir 20 years.
भारती क्या बोल रही है? अच्छा हाथ गिरा।
Sir twenty twenty years.
हाँ, दैट इज करेक्ट। तो ये जो है ये 20 साल के लिए मिलता है पेटेंट। जब पेटेंट मिलता है ना तो कुछ रूल्स होते हैं, उस रूल्स में जो पेटेंट क्लेम कर रहा है, India में पेटेंट का बात कर रहे हैं, अगर India में पेटेंट क्लेम कर रहा है तो उससे पूछा जाता है, एक फॉर्म भरना पड़ता है, उस भरता था जिसमें उसको लिखना पड़ता था कि कितना वो जो पेटेंट, जिस मेडिसिन पे पेटेंट वो उसको मिलेगा India में, वो कितना मेडिसिन वो India में मंगाया और उसका लोकल कितने लोगों से पार्टनरशिप है, कितना पार्टी से, ताकि डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो सफिशिएंट हो सके। अगर डिस्ट्रीब्यूशन सफिशिएंट नहीं है मेडिसिन का तो सफिशिएंट डिस्ट्रीब्यूशन के लिए वो क्या कर रहा है। एक बड़ा सा एक फॉर्म होता था जिस फॉर्म को जो मेडिसिन कंपनी जिनको पेटेंट लेना होता तो भरती थी, भरने का रूल था, लेकिन ये होता क्या था ना, भरती नहीं थी ठीक से, ठीक से भरती नहीं थी। अच्छा, तो अगर मान लीजिए कि वो पेटेंट होल्डर जो है वो जो क्लेम कर रहा है कि पेटेंट हमको दे दो, तो पेटेंट दे दो, अगर मान लीजिए कि उसका जो उसमें लिखा हुआ है कि मंगाने को लेकर के कि हम, अ, India में कितना सप्लाई कर चुके हैं, कैसे हम यहाँ पे उस मेडिसिन का सप्लाई को, अ, सुनिश्चित करेंगे, ये सारी की सारी बातें अगर हो और उसका एक्चुअली वायोलेशन हो रहा हो, तो फिर इंडियन गवर्नमेंट को राइट था कि उस पे अगर मान लीजिए कि वो India में सफिशिएंट नहीं मंगा रहा है, उसका प्राइस का सर्टेनिटी नहीं है, लिख के दिया था पेटेंट लेते समय लेकिन सर्टेनिटी नहीं है, India में वो पार्टनरशिप उतना अच्छा से नहीं किया था कि India में सप्लाई ठीक से मेडिसिन का हो पाए, तो इंडियन गवर्नमेंट क्या कर सकती थी? आप लोग बताइए क्या कर सकती है इंडियन गवर्नमेंट अगर कोई पेटेंट होल्डर जो है वो फॉर्म भरा है, फॉर्म के बाद पेटेंट मिल गया है, लेकिन वो जो उसके में डेटा है उस डेटा के हिसाब से काम नहीं कर पा रहा है, तो इंडियन गवर्नमेंट क्या कर सकती है?
बोलिए अनमेश।
सब पेटेंट कैंसिल कर देगी।
रिवोक कर सकती है, एक, एक हो सकता है, दूसरा क्या हो सकता है?
फाइंस।
नहीं, कुछ और है, कुछ टर्मिनोलॉजी हम सुनना चाह रहे थे। अगर वो सफिशिएंट वो नहीं ला पा रही है, प्राइस का स्टेबिलिटी नहीं है, वो, वो उस तरह से काम नहीं कर पा रही है कि वो, अ, अ, रीजनेबल प्राइस में लोगों तक पहुँच पाए, तो फिर इंडियन गवर्नमेंट कंपल्सरी लाइसेंसिंग कर देती है। आप लोग को याद होगा कंपल्सरी लाइसेंसिंग, ठीक? तो कोई बताइए व्हाट इज कंपल्सरी लाइसेंसिंग? ये हम इंपॉर्टेंट मुद्दा बता रहे हैं, हम फिर बोल दे रहे हैं, ये थोड़ा मतलब अलर्ट कर रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट मुद्दा है, UPSC लायक मुद्दा है ये। अनिमेश बोलिए।
उसका लाइसेंस मतलब वो, अ, एक तरह से जेनेरिक कर देगी मेडिसिन को।
नहीं, सुजाता बोलिए।
अगर वो पब्लिक हेल्थ को देखते हुए अ, उसको अ, दूसरे कंपनियों को भी देगी कि आप वो ये कर सकते हैं, मैन्युफैक्चर कर सकते हैं।
हाँ, ऑलमोस्ट ठीक है, ऑलमोस्ट। एक्चुअली करती क्या है ना कंपल्सरी लाइसेंसिंग में कि वो किसी पार्टिकुलर इंडियन कंपनी को, पार्टिकुलर इंडियन कंपनी को वो लाइसेंस दे देगी कि तुम वो ड्रग मैन्युफैक्चर करो, और ये जो लाइसेंस देगी तो नेचुरली पेटेंट होल्डर भी तो है ना, उसको तो पैसा मिलना चाहिए, तो उसको पैसा मिलेगा, लेकिन ये फोर्सफुली वो शर्तें जो होंगी वो इंडियन गवर्नमेंट लिखेंगी कि ये दोनों कंपनी में हम एग्रीमेंट करा रहे हैं, लाइसेंस का दे, दे रहे हैं, ये इतना इतना पैसा इसको मिलेगा, इतना पैसा में सेल करेगी, इतना उसको जाएगा। कंपल्सरी लाइसेंसिंग है, मतलब इसमें फोर्स्ड है कि वो जो कंपनी पेटेंट होल्डर को साइन करना पड़ेगा, वो इसको बोलते हैं कंपल्सरी लाइसेंसिंग, मतलब वो, वो forced agreement between, uh, Indian manufacturer जो बना सकता है उस दवा को। क्यों? क्योंकि सप्लाई में कमी हो रहा है ना, लोगों का पब्लिक हेल्थ पे असर पड़ रहा है, सप्लाई नहीं कर पा रहा है, पेटेंट लेके रख लिया है, पेटेंट लेके रख लिया है तो पेटेंट ले, लेके रख लिया तो लोगों को दो दे नहीं पा रहा है, दे नहीं पा रहा है तो बोलेगे अच्छा तुम नहीं दे पा रहा है, ये इंडियन पार्टनर तेरा पार्टनर हम बता रहे हैं, ये तेरा पार्टनर ये बनाएगा और तुम दोनों में डील करा दे रहा है, दैट इज कंपल्सरी लाइसेंस। तो ये जो है बात यह है कि कंपल्सरी लाइसेंसिंग कराने के लिए तो जरूरी है ना कि वो जो लिख के दे कि हम ऐसा ऐसा कर रहे हैं, तब तो आप बोलेंगे कि ये तुम लिख के दिया और ये जो है तेरा फुलफिल नहीं हो पा रहा है। तो कंपनी क्या करती थी ना, एक्चुअली उसको लिखती ही ठीक से नहीं थी, ये प्रॉब्लम था।
नहीं लिखती थी वो। तो कोई पर्सन जो था ये कोर्ट में मुद्दा उठाया कि कंपनियां जो है ठीक से नहीं भर रही हैं, तो कोर्ट बोली हाँ तो सही बात है, पीआईएल आया कि तो सरकार को बोला कि आप क्या बोल रहे हैं, तो सरकार बोली हाँ कुछ प्रॉब्लम है फॉर्म में, उसको ठीक करेंगे। सरकार उस समय ठीक नहीं की, दो साल बाद उसको सो कॉल्ड ठीक की, सो कॉल्ड। वो जो जो सब बात था ना कि अब कितना India में मंगाए, कितना पीस मंगाए दवा का, कैसे स्टेबलाइज करेंगे प्राइस वगैरह, वो सारा का सारा ही गायब कर दी। ठीक की, ठीक, जिसमें कि जो बात था कि भर्ती नहीं है भरवाया जाए फॉर्म में, और भी और भी डेटा मांगा जाए, तो जो डेटा मिल भी रहा था उसको भी गायब कर दी, और उसमें वो लिखवा दी कि कितना पैसा कमाएं आप यहाँ से कमाएं, तो कमाने वाला डेटा से ही थोड़े पता चलेगा कि कितना सप्लाई हुआ मार्केट में, लोगों को मिला भी कि नहीं मिला। कमाए तो, तो डिपेंड करेगा, प्राइस पर भी डिपेंड करेगा। तो ये सब मुद्दा उठाया है कि गवर्नमेंट जो है मतलब जो करना था कि और डेटा मांगना था इन लोगों से, कंपनियों से, और फोर्स करना था कि आ, कि तुम जो फॉर्म है उसको ठीक से भरो, तो सरकार जो है वो उल्टा ही काम की और वो जो डेटा है उसको और कमजोर कर दी। तो हम लोग एक टाइम था जो पहला हमारा जो कंपल्सरी लाइसेंसिंग था वो सोराफेनिब या नेक्सावार का था, ये नाटको फार्मा था, इसका था एंटी कैंसर ड्रग। ये पुराना बात हो गया, वो सेवनटीन, सेवनटीन से भी पहले का ही बात है, ये नाटको, नाटको का हुआ था एक बार। तो खैर, तो हम समझा तो दिए, लेकिन पढ़ना आप लोगों को अच्छा से पड़ेगा, ये अच्छा से, बहुत अच्छा से पढ़िएगा। पेटेंट के एक ऐसे मुद्दे हैं ना कि ये न केवल India को अफेक्ट नहीं करता है, ये हमारा बायलैटरल रिलेशनशिप को भी अफेक्ट करता है, क्योंकि कंपनियां यूरोपियन होती है अक्सर। हम कंपल्सरी लाइसेंसिंग करते हैं, कंपल्सरी लाइसेंसिंग का पावर हमको कहाँ से मिलता है बताइए? क्योंकि इंटरनेशनली अगर आप देखेंगे, सब सोचिएगा, तो इंटरनेशनली तो कुछ ये होना चाहिए ना, मतलब कि कोई, कोई आविष्कार किया नया, बिल्कुल डिस्कवरी है, तो नया डिस्कवरी है तो उसको तो आप उसका हक तो नहीं मार सकते, तब तो लोग बंद ही कर देंगे। तो सारा लोग तो मिलजुल करके एक प्लान किए होंगे ना कि, कि देश कैसे चलाए जाएंगे, किसी देश का पेटेंट दूसरा देश में कैसे रिस्पेक्ट होगा। हाँ पूजा बोलिए।
Sir W H.
नहीं, मिस कर गई। सुजाता बोलिए।
W T O.
WTO, ये डब्ल्यूटीओ में जो है, ये डब्ल्यूटीओ में ये ट्रेड एग्रीमेंट में ये है कि अगर पब्लिक हेल्थ हो कैसू आ जाए तो कंपल्सरी लाइसेंसिंग कर सकती है गवर्नमेंट। खैर हम अब किए नहीं इधर में, काफी दिन हो गए। और तो हम बोल रहे थे कि क्योंकि प्रेशर पड़ता है, क्योंकि अगर हम कर दे, एक बार ऐसा न्यूज आया था कि हमारी सरकार यूएस को वर्बली बोल चुकी है कि हम कंपल्सरी लाइसेंस अब नहीं करेंगे, हमारे पास पावर है लेकिन हम नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि प्रेशर पड़ता है, कंपनियां प्रेशर डलवाती है। अब देखिए ना कि ट्रंप जो है वो हार्ले डेविडसन के लिए कितना प्रेशर दिया हम लोगों को। एक छोटा सा मुद्दा और कवर कर दे रहे हैं, एक दो मुद्दे हैं तो कवर कर ही देते हैं। एक मुद्दा ये है ना कि ये है car subscription. तो व्हाट इज car subscription, ये समझा दे रहे केवल कि है क्या कि आपको कार खरीदेंगे तो आप जनरली लोग लोन लेते हैं, लोन लेते हैं फिर ईएमआई देते हैं। तो ये car subscription में ऐसा है कि आपको कार खरीदना नहीं है, आपको सब्सक्राइब करना है, मतलब कार को यूज करने का पावर आपको मिल जाएगा, कार को यूज करने का पावर, तो यूज करने का पावर मिल जाएगा, उसका इंश्योरेंस, उसका मेंटेनेंस सारी वो कंपनी देखेगी, जैसे मारुति कंपनी और हुंडई कर रही है। नया कार आपको मिल जाएगा, आप चलाइए, उसका ब्लैक हो सकता है नंबर प्लेट, तो उसमें फिर आप उसमें पता चल जाएगा कि ये सब्सक्राइब्ड है, या फिर आपका व्हाइट नंबर प्लेट हो सकता है, तब पता नहीं चलेगा कि सब्सक्राइब्ड है। तो व्हाइट अगर नंबर प्लेट लेंगे तो थोड़ा ज़्यादा चार्ज पड़ेगा। तो आपको इसमें क्या है ना, पर मंथ पे करना है, कार आपके पास रहेगा, आप चलाइएगा, पर मंथ पे करना है। थ्री इयर्स या फोर इयर्स का सब्सक्रिप्शन होगा, उसके बाद वो कंपनी जो होगी वो कार आपसे वापस ले लेगी। तो कार खरीदना नहीं है। लेकिन अगर मान लीजिए कि आप एक कार खरीदते हैं, तो मान लीजिए कि आप डस्टर खरीदते हैं, तो डस्टर खरीदते हैं और आपको फिफ्टीन थाउजेंड जो है, अभी डस्टर का नाम हम नहीं ले सकते ना, क्योंकि मुद्दा तो ब्रिजा खरीदते हैं, क्योंकि मुद्दा तो मारुति का है, ब्रिजा। तो ब्रिजा खरीदते हैं तो आपका पर मंथ जो पड़ता है EMI, that is suppose बारह हजार। तो आप देखेंगे कि अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो भी आपको बारह हजार ही पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आपको वो कुछ सस्ता पड़ रहा है, वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट वही पड़ जाता है। तो फिर कोई क्यों करेगा? एक मुद्दा ये हो जाता है कि उसके पास डाउन पेमेंट के लिए पैसा नहीं है, हो ही सकता है, क्योंकि डाउन पेमेंट हो सकता है उसे दो लाख रुपए करना पड़े, उसके पास है नहीं, तो वो बोलेगा कि ठीक है बारह बारह हजार रुपये हम देते रहेंगे सब्सक्राइब, वो मेरा नाम मतलब वो कंपनी का ही रहेगा, हम चलाएंगे। एक दूसरा है कि जो लोग घर शिफ्टिंग करते रहते हैं बीच बीच में, तो वो जो मतलब काम ही ऐसा है, तो वो क्या है सब्सक्राइब कर लेंगे, सोचिए दो साल हुआ कंपनी को वापस कर देंगे कि हम हम तुम रखो अब, और फिर वो कहीं दूसरी जगह जाएंगे, दूसरी जगह सब्सक्राइब कर लेंगे। तो इस कारण से ये मॉडल चल रहा है, पैसा का कोई फायदा नहीं है, किसी को कुछ हैसल फ्री हो सकता है। कुछ लोग होते हैं कि हम नहीं खरीदेंगे, हम वैसे ही चलाएंगे, तो उस तरह के लोगों के लिए है। आगे चलते हैं। आ, ये जो मुद्दा है आ, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, शॉर्ट में बता रहे हैं। इस आर्टिकल में जो राइटर है वो क्रिटिसाइज किया है कि हमारा जो ड्रग रेगुलेटर है, ये drug regulator without adequate data, third phase का ट्रायल का डेटा ठीक से आया नहीं है, बल्कि शुरू ही हुआ है और तभी ये, अ, कोविशील्ड और कोवैक्सीन को ये इमरजेंसी यूज, रिस्ट्रिक्टेड यूज का परमिशन दे दिया है। रेग-, द, जो लैंग्वेज लिखा बोल दे रहे हैं, the regulator didn't wait for sufficient safety and efficacy data, और न ही ये जो डेटा, जिस डेटा के बेसिस पर अप्रूवल दिया है उस डेटा को शेयर किया है। तो उसको हम कंपेयर किया है कि जब अमेरिका में, अ, अप्रूवल दिया गया तो जो मीटिंग हुआ जो रेगुलेटर का, वो लाइव टेलीकास्ट अपना मीटिंग का किया जब ये लोग अप्रूवल दिए फाइजर और मॉडर्ना के लिए अमेरिका वाले। और ये जो डेटा जो कंपनियाँ सबमिट की है, ये डेटा पब्लिक फील्ड में है वहाँ पर कि ज-, लोग ज-, देख सकते हैं कि इसका डेटा में क्या है। तो कोविशील्ड के बारे में बात कर रहा है। कोविशील्ड में थोड़ा सा यहाँ पे कोविशील्ड का जो फेज 2 एंड 3 ट्रायल था, ये 1600 पार्टिसिपेंट पर किए गए, केवल सेफ्टी और इम्यूनोजेनिसिटी के लिए।
इम्यूनोजेनेसिटी क्या है सर?
मतलब इम्यूनिटी, अ, मतलब, अ, इम्यूनिटी आ रहा है कि नहीं, वो शुरुआत में ये दो करते हैं, उसके बाद बड़ा मतलब कि पहले ये देखते हैं ना कि सेफ है कि नहीं है। दूसरा बात है कि ये इम्यूनिटी को जनरेट कर रहा है कि नहीं कर रहा है, दो बात। लेकिन यहाँ पर अप्रूवल नहीं होता। उसके बाद ला-, ला-, लास्ट ये दो अगर कंफर्म हो गया, सोचिए पहला बार में सेफ्टी में फेल कर गया तो फेज 1 ट्रायल में गया, सोचिए कि सेकंड ट्रायल में इम्यूनोजेनेसिटी में फेल कर गया तो फिर क्या करेंगे उसका आगे। लेकिन अगर दोनों पास कर गए तो फिर, अ, आगे, आगे काम करते हैं। तो ये, अ, इम्यूनोजेनेसिटी जो हुआ ये 400 इंडिविजुअल पर किया गया, लेकिन, अ, अब जो वैक्सीन का एफिकेसी है, इम्यून, इम्यून सिस्टम को वो ये कर रहा है, स्टिमुलेट कर रहा है, बट क्या कोविड में काम करेगा? इसके लिए जो है वो जो यूके का ट्रायल है उस पर रिलाई करते हैं, मतलब यहाँ पे इम्यूनोजेनेसिटी सेफ्टी और वहाँ का एफिकेसी, तो उस पर भी प्रॉब्लम उठाया है कि इस तरह से काम नहीं होना चाहिए था। फिर क्या है कि, आ, यूके का जो रेगुलेटर है वो जो है वो सारा का सारा डेटा देख करके वो बोला कि फोर टू ट्वेल्व वीक में का अगर गैप हो तो फिर वो बेहतर ये काम करेगा। वो यूके का डेटा है, लेकिन यहाँ पर चूँकि वहाँ पर चूँकि तीनों फेज के डेटा है, लेकिन यहाँ पर चूँकि डेटा नहीं है थर्ड, थर्ड फेज ट्रायल का, तो यहाँ पर हवा में इस राइटर के हिसाब से हवा में डिसाइड करना पड़ रहा है विदाउट एनी, एनी डेटा के 28 दिन का गैप रहेगा। मतलब ये 28 डेज का गैप क्यों रहेगा, that is arbitrary इसके हिसाब से कि वो कोई डेटा नहीं है, बस यूँ ही आप एक बोल रहे हैं कि, आ, कि इतना दिन का गैप दिया जाए। तो इसका कहना है कि कोवैक्सीन को अप्रूव करने में, कोवैक्सीन को अप्रूव दोनों का बात उठाया, कोविशील्ड का भी कुछ कमी बताया है और इसका कोवैक्सीन को यूज करने का, का, करने बोल रहा है कि हम चाइना और रसिया ही बन गए हैं। जो रसिया जो है केवल 20 लोगों पे, ओनली 20 ये लोगों पे वो एफिकेसी उसका टेस्ट किया तो बोल दिया कि ये 92% एफिकेसी है केवल 20 लोगों पे। तो ये बोल रहा है कि हम लोग उसी लाइन में हम लोग भी लग गए हैं जो बिना बेहतर तरीका से इसको आ, आ, नहीं, मतलब डेटा नहीं है। सबसे बड़ा जो हमको भी यहाँ पे लग रहा है बात कि अगर ऐसा बोला ही हुआ है, एडमिनिस्ट्रेटर क्या बोला है कि द वैक्सीन पढ़ रहे हैं, what makes the approval of Covaxin all the more galling is the explicit permission, समझिएगा, to administer vaccine in a clinical trial mode. तो आप लोग से पूछेंगे, ये बोल रहा है कि क्लिनिकल ट्रायल मोड में इसको एडमिनिस्टर किया जाए जो रिस्ट्रिक्टेड यूज है। आप लोग बताइए अगर क्लिनिकल ट्रायल मोड में अगर इसको मान लीजिए इसको एडमिनिस्टर करेंगे तो कैसे करेंगे, कैसे होता है क्लिनिकल ट्रायल मोड? अच्छा बोल रहे हैं क्लिनिकल ट्रायल मोड का मतलब हो गया कि जितना बड़ा ग्रुप को आप देंगे वैक्सीन उतना ही बड़ा एक प्लेसेबो ग्रुप होना चाहिए जिसको आप केवल लगेगा कि उसको इंजेक्शन पड़ा पड़ेगा नहीं। तो ये क्लिनिकल ट्रायल मोड होता है। तो ये राइटर बोल रहा है कि बिना प्लेसेबो ग्रुप का ये क्लिनिकल ट्रायल मोड होगा कैसे, क्योंकि आप हेल्थ वर्कर्स को दे रहे हैं, अबव 50 वालों को दे रहे हैं, तो आपके पास दूसरा आर्म कहाँ है कि आप क्लिनिकल ट्रायल करेंगे। दूसरा बात है, क्या इस तरह से बिना वॉलेंटियरों के, जो वॉलेंटियर्स होते हैं जो बोलते हैं कि हमको लगा करके मेरे पर टेस्ट कर लो, क्या इस तरह से क्लिनिकल ट्रायल जनता के साथ किया जा सकता है? ये भी एक क्वेश्चन उठाया है ये।
तो ये बोल रहे हैं this is nothing but a large scale phase three clinical trial carried out on people belonging to four priority groups consenting to receive the vaccine. बाकी यहाँ पे कुछ ड्राई रन का बात है, ये बाद में भी आप देख लेंगे। अच्छा, ये हम ऐसा करते हैं, क्लास को क्लोज करेंगे, क्योंकि इसके आगे पढ़ाने का मतलब है ना हम एनर्जी दे पाएंगे ना आप को एनर्जी मिलेगा। तो फिर भी कल क्लास कंप्लीट होगा, जो छूटा वो छूटा क्या वो कल कवर करेगी ममता। तो अभी हम मतलब फिर रिपीट कर रहे हैं, परसों टेस्ट एज यूजुअल होगा, ठीक। हाँ, किसे कुछ पूछना है?
कल सुबह शाम क्लास।
नहीं नहीं, सुबह शाम नहीं होगा, शाम को ही होगा क्लास। आप लोग जो टाइम मिल रहा है उसमें पढ़ लीजिए। कल सुबह में तो आप लोग बिजी नहीं रख रहे हैं, तो सुबह में आप पूरा का पूरा भी नोट्स भेज दे रहे हैं, आप पूरा पढ़ लीजिए। फिर परसों भी मिल जाएगा दिन भर टाइम। कल शाम को अब बचा क्या है, तो बचा है केवल बिजनेस ही ना बचा है, इंटरनेशनल हो गया, नेशनल आ, आ, हो ही गया, थोड़ा बहुत जो टॉपिक है कल पढ़ा दिया जाएगा, और बिजनेस बचा हुआ है ये कल कवर हो जाएगा, ठीक है। अगर जरूरत पड़ेगा तो चूंकि ममता के लिए बहुत ज़्यादा टॉपिक है नहीं, तो हम भी शाम को क्लास ले लेंगे, थोड़ा डिले करके, मतलब जैसे एक घंटा लेगी तो हम एक घंटा ले लेंगे, कर सकते हैं ऐसा। लेकिन कल हम खत्म करेंगे वो, मतलब एज ए टारगेट इसको हम सोच रहे हैं कि खत्म करें इसको, मतलब हम और डिले नहीं करना चाह रहे हैं। और हमको पूरा उम्मीद है कि फर्स्ट फरवरी से खुल रहा है क्लास। आज प्रभात खबर देखिएगा, आप लोगों को लगेगा कि गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर बना, मतलब क्रिएट तो किया ही जा रहा है कम से कम। और फिर बोल बताए हम तीन दिन हमको बाहर भी जाना है। किसी को कुछ पूछना है? नहीं तो फिर क्लोज करते हैं class.
Thank you sir.
Thank you sir.
Thank you.
Thank you.
Thank you sir.